आपसे हम एक सवाल पूछते हैं। वायुमंडल वायुमंडल जो इसमें हम लोग सांस लेते हैं, ये किस विधि द्वारा गर्म होता है? एक, दो, तीन, चार में नाम दीजिएगा। वायुमंडल किस विधि द्वारा गर्म देता है? वायुमंडल। हम बस एक हिंट दे देते हैं, जिस विधि द्वारा वायुमंडल गर्म होता है, उसी विधि द्वारा फ्रिज, सेम कंडीशन फ्रिज में भी लगती है। जो विधि वायुमंडल में लगती है, वही कंडीशन फ्रिज में लगती है। अब कितने लोग जवाब दे सकते हैं? फटाफट। कौन सा होगा भैया? हाँ वेरी गुड संवहन होता है। कैसे संवहन होता है कि पृथ्वी दिन के वक्त में गर्म हो जाती है और जब ये उष्मा देती है ना तो ये उष्मा पृथ्वी को छोड़ के जा रहा होता है, लेकिन ऊपर का बादल कहता है बकलवा कहीं का, जाना था तो आया क्यों, वापस जाओ। तो जाता है, फिर वापस चलाता है, फिर पृथ्वी कहती है बकलवा वापस क्यों आया, जाओ। तो आओ जाओ आओ जाओ आओ जाओ, इसी को कहते हैं संवहन। लेकिन जब कभी बादल नहीं रहेगा, जब कभी भी बादल नहीं रहेगा तो पूरा का पूरा उष्मा वापस चला जाता है। समझ में आ गया कि नहीं आ गया? किसी को कोई दिक्कत? आगे बढ़ जाए। फ्रिज में भी यही होता है। फ्रिज में क्या होता है, यहाँ नीचे आप आलू प्याज सब सामान रख देते हैं तो यहाँ की गर्मी ऊपर जाने लगती है और तो ऊपर जाती है तो ऊपर से टकरा के वापस आती है, तो ससुरा इसमें औंस जाएगा, इसलिए ऊपर ना आइस जमा देता है, जानबूझ के जा ससुरा सट जाएगा ऊपर। तो फ्रिज में ऊपर आइस इसीलिए रखा जाता है कि नीचे की गर्मी ऊपर जाके रह जाए। अब एक चीज आपसे क्वेश्चन पूछता है कि एक धातु की प्लेट है, ये किसी मेटल की प्लेट है, अब इस प्लेट पे ना आपको कोई कटोरा रख देगा, ये प्लेट है और इस पे एक कटोरा रख देंगे, देखिए ऐसे कटोरा है, इसमें चाय है, और एक दूसरा प्लेट रख देगा, वो मेटल का नहीं लकड़ी का रह जाएगा। किसका हो गया? लकड़ी का हो गया। या यह है आपका लकड़ी, यानी अधातु, नॉन मेटल, अधातु, और ये क्या है? धातु, मेटल है। और कप भी मेटल का है, कप भी किसका है? मेटल का है। और एक दूसरा कप यहाँ रख देते हैं सेम साइज का, मान देखिए साइज बनाने में दिक्कत हो, कम बड़ा ज्यादा हो सकता है, लेकिन आप मान के चलिए कि सेम है, बशर्ते ये किसका है? मेटल है और ये नॉन मेटल है। अब हम आपसे पूछते हैं कि इसको एक नंबर मान लीजिए, इसे दो नंबर मान लीजिए, इसमें हम चाय रख दिए हैं, ये चाय, दोनों का टेम्परेचर सेम है, चाय इसका भी और इसका भी, दोनों में कोई अंतर नहीं है, बस अंतर यह है कि वो धातु और अधातु है, दोनों टेम्परेचर गर्म है, दोनों खोल रहे हैं सब सौ डिग्री, ये भी खोल रहा है सौ डिग्री। हम आपसे पूछते हैं जल्दी ठंडा कौन होगा, जल्दी ठंडा कौन होगा? अमित कुमार कह रहे हैं दो नंबर, नहीं वो ये वो कह रहा है सर आपको मैडम का फोन आ रहा है। बाबू जिनके पास मैडम मैडम रहते हैं लोग ना, वो आगे नहीं जा सकते। अगर आप चाहते हैं बाज की तरह उड़े और आसमान छुए तो आपको तितलियों का साथ छोड़ना पड़ेगा, वरना इन्हीं तितलियों के साथ आप घूमते रह जाइएगा ना तो कभी भी बाज की तरह उड़ान नहीं भर पाइएगा। फिर दुनिया आपको सर उठा के नहीं देखेगी, फिर आपको बराबरी में देखने लगेगी। तो आप डिसाइड कीजिए आपको तितलियों का साथ पसंद है या फिर ऊंचाई पसंद है। हमने तो डिसाइड कर लिया हमको क्या पसंद है। एक नंबर, वेरी गुड। देखिए समझिए कैसे, कितना नंबर होगा, एक नंबर होगा या कितने नंबर होगा समझिए। देखिए कुछ चीजें ऐसी हैं जो दोनों में कॉमन है, इसमें भी भाप बन के निकल जाएगा, इसमें भी भाप बन के निकल जाएगा, तो यहाँ तो भैया दोनों सिंपल है, भाप बन के निकल गया दोनों में। अब यहाँ देखिए नीचे की जो उष्मा है, नीचे की उष्मा ये संवहन द्वारा ऊपर आएगी, संवहन द्वारा ऊपर आएगी, तो इसमें भी संवहन द्वारा ऊपर आएगी। अभी तक तो सेम है, दोनों का उष्मा का लॉस एक जैसा है। ये क्या चीज है भैया, ये क्या है आपका वाष्पन, क्या चीज़ है? वाष्पन। दोनों में। <coughs> और देखेंगे, संवहन। संवहन इसमें भी है, इसमें भी है संवहन। नीचे से ऊपर तो जाएगा ही, नीचे का गर्म है तो गर्म यहाँ ऊपर चला जाएगा, संवहन है। और क्या है, विकिरण भी रहेगा, लेकिन विकिरण इसमें ना बराबर रहेगा। विकिरण ज़्यादा नहीं है, क्योंकि इसमें हल्का दूरी पर रखेंगे तो थोड़ा सा गर्मी लगेगा, तो विकिरण इसमें भी है और विकिरण यानी रेडिएशन इसमें भी है, लेकिन इन दोनों में विकिरण बहुत कम है, लेकिन हमें इन्हीं दोनों को देखना है। लेकिन एक ऐसी चीज है, देखिए, जो ये प्लेट है ना, ये धातु का है, तो ये अपनी उष्मा नीचे भी दे देगा। कौन सी विधि द्वारा? तो चालन विधि द्वारा, क्योंकि चालन विधि हमेशा धातु में लगती है, और ये लकड़ी का नहीं है, इसलिए इसमें चालन विधि, ये धातु का नहीं, इसलिए इसमें चालन विधि नहीं होगा। तो इसमें जो एनर्जी का लॉस हो रहा है वो चारों विधि द्वारा लॉस हो रहा है, इसलिए जल्दी ठंडा हो जाएगा। इसमें एनर्जी का जो लॉस हो रहा है वो तीन विधि द्वारा ही हो रहा है, इसलिए ये थोड़ा देर में ठंडा होगा। दोनों में अंतर समझ में आ गया, कौन जल्दी ठंडा होगा, कौन देर में ठंडा होगा। उष्मा संचरण की अब कोई आपसे विधि पूछे ना तो तीन वो मत बता के चलेगा, तीन विधि है, तीन विधि बकलोल कहीं का। पांचवा विधि पूछ देगा अभिवहन, ये कौन चीज अभिवहन, ऊपर नीचे करता है तो विकिरण। आगे बढ़े, मनुष्य के लिए सबसे हानिकारक विकिरण क्या होती है? थोड़ा सा आधार कर लो, हम आपको बता देते हैं, सबसे हानिकारक गामा किरण होती है, ठीक है। अब जस्ट इसके हीट के बाद वेब है, ऐसा वेब पढ़ाएंगे ना यार, वेब कि मनुष्य के लिए सबसे हानिकारक तुलो हो जाएगा। <laughs> समझ गया, इसको मिटा देते हैं, विकिरण विधि हो गया। किसी को कोई दिक्कत नहीं है मटेरियल में है? व्यास मिश्रा जी, मेरी मम्मी आपका वीडियो देखती हैं, माता जी को प्रणाम बोलिएगा, बोलिएगा हमको भी आशीर्वाद दे। जितने लोग देखते हैं भैया, अपने माता पिता से यही कहिएगा, खान सर को बस इतना आशीर्वाद दे कि जीवन में खान सर के पास कभी अहंकार ना आए, क्योंकि हमको सबसे ज्यादा डर लगता है अहंकार से, ठीक है। आगे देखते हैं लोग, चलिए अब इसमें किसी को कोई दिक्कत है तो बोलो भैया, विकिरण में कोई दिक्कत नहीं, चलिए कोई प्रॉब्लम नहीं। करंट अफेयर के लिए वो पढ़ा देंगे, करंट अफेयर बता देंगे आपको, करंट अफेयर के लिए कोई दिक्कत नहीं है। देखिए आप मेरा वीडियोस देखते रहिएगा, उसमें से करंट अफेयर आते रहते हैं। अभी एक तो वीडियो डाले हैं, बोरिस जॉनसन ब्रिटेन का प्रधानमंत्री आ रहा है छब्बीस जनवरी को, वो किसी ना किसी रेलवे के एक सेट में पूछबे करेगा। अब उसको हम ना खरगोश बोल दिए हैं वीडियो में, सोचो <laughs> ब्रिटेन वाला हम लोग से दुश्मनी ने किया था। आगे देखते हैं वो राहुल कुमार ठाकुर मेरा नाम नहीं लेते भैया, बहुत लड़कों का नाम नहीं लेते हैं, लाखों लड़का पढ़ता है, कितनों का नाम लेते होंगे। अब एक वैज्ञानिक थे जिनका नाम था किरचाफ, क्या नाम था? किरचाफ। इन्होंने एक नियम दिया था। किरचाफ ने क्या कहा था, जो अच्छे अवशोषक होते हैं ना वही अच्छे उत्सर्जक होते हैं। सबसे पहले दिमाग से बाउंस कर जाता है, अच्छे अवशोषक, अवशोषक, देखो भैया मात्रा हमसे गलती हो जाता है, यही अच्छे क्या होते हैं, जो अवशोषक अच्छा होगा वही क्या होगा, उत्सर्जक होगा, उत्सर्जक हो जाएगा। अब ये इंग्लिश में क्या कहेंगे, जो अच्छा ऑब्जर्वर होगा ना, ऑब्जर्वर, वही अच्छा इमीटर होगा, इमिट भी वही करेगा, वही ज्यादा क्या कर देता है, इमिट कर देता है। ये दिमाग से बाउंस में चल गया यहाँ पे, ससुराई तो उड़ गया दिमाग से। तो देखिए ये क्या कहता है, अगर कोई चीज जल्दी से, हाँ हाली से जल्दी अगर गर्म हो जाती है, इसका मतलब बहुत जल्दी उसने उसमें सोख लिया, अवशोषित कर लिया, तो आप इतना समझिएगा वो बहुत ही जल्दी क्या हो जाएगा, ठंडा हो जाएगा।
जल्दी अगर गर्म हो गई तो जल्दी ठंडा भी हो जाएगा। एकदम कंफर्म समझिए, ये नियम था किरचॉफ साहब का नियम। आपको एक छोटा सा एग्जांपल देते हैं। जो पढ़ाई आपको जल्दी समझ में आ जाती है, जैसे इतिहास, भूगोल, पॉलिटी, सीधे समझ में आएगा। सुप्रीम कोर्ट 124 हाई कोर्ट 214 महान्यायवादी छिहत्तर, धाए धाए मारी महाधिवक्ता एक सौ पैंसठ, कोई दिक्कतें नहीं है। मूल रीट निकालना सुप्रीम कोर्ट का बत्तीस, बाबर का जन्म फरगाना में, अकबर की कितनी मेहरारू, सब याद हो जाएगा धाए से। तो किरचॉफ ने क्या कहा था, जितना जल्दी गर्म होगा उतने जल्दी ठंडा होगा, <laughs> धाए दे भुला जाता है। जबकि साइंस, साइंस यार जल्दी समझ में नहीं आता है, तो धीरे धीरे गर्म होता है तो ससुराल धीरे धीरे ठंडा होता है। यही नियम था किसका, किरचॉफ का। किसका नियम था, किरचॉफ का नियम। अच्छे अवशोषक ही अच्छे उत्सर्जक होते हैं। आगे बढ़ जाए, आगे बढ़ जाओ, किसी को कोई दिक्कत नहीं है। वीडियो क्वालिटी का ऑप्शन दे दीजिए बस इसी वीक में, हो सके तो आपको मंडे को ही मिल जाए। वीडियो क्वालिटी का ऑप्शन दे दीजिए। नहीं समझे? अब देखो भैया, हम आपको इसका प्रैक्टिकली एग्जांपल देते हैं। जो किताब में देता है पहले हम वो दे देते हैं, फिर हम अपना देंगे आपको। किताब में इससे रिलेटेड दो तीन एग्जांपल देता है। कैसे? पहला एग्जांपल देगा छाता। छाता, छाता क्या होता है भैया? छाता को देखेंगे तो ऊपरा होता है काला और नीचवा होता है व्हाइट, नीचवा होता है उज्जर। छाता में देखेंगे तो ऊपर होगा काला और नीचे होगा उज्जर। ऐसा क्यों? उज्जर समझते हैं, व्हाइट। सोच रहा उज्जर नहीं समझेगा सही, सब सब शहर वाला है, सब सफेद बकुला रंग का। तो छाता ऐसा क्यों होता है? देखिए, जब कभी भी हम लोग छाता लगाते, छाते नहीं इधर देखो, जब कभी भी हम लोग छाता लगाएँगे ऐसा, तो काला रंग इसलिए रंगते हैं कि काला रंग सारे रंगों को अवशोषित कर लेगा और जितना जल्दी अवशोषित करेगा उतने जल्दी उसको उत्सर्जित कर देगा। और नीचे चांदी कलर का या सफेद रंग का परत लगा देते हैं, सफेद रंग किसी दूसरे को अवशोषित ही नहीं करता है। तो जब सफेद रंग दूसरे को अवशोषित नहीं करेगा तो ससुरा नीचवा वो आने ही नहीं देगा। अगर गलती से ध्यान देखो, अगर नीचवा काला रंग देते हैं, गलती से क्या कर देते हैं, नीचे काला रंग देते हैं, तो ऊपर तनी मनी गर्म होगा और धाए दे कलक्का नीचवा से खींच लेगा। और आप बताइए, सुनिए ध्यान से, काला रंग अच्छा अवशोषित होता है, हचाक से खींचेगा और हचाक से ऊपरे छोड़ देगा, और सफेद का नीचे रहता है, वो ना ससुरा खींचेगा ना छोड़ेगा। अगर गलती से तनी मनी गर्मी खींचियो लिया तो तनी मनी जल्दी छोड़बे नहीं करेगा। अब उलाट के देखिए, उलाट के देखिएगा तो कैसा, हम कैसा लग रहे हैं जी, शी जिनपिंग टाइप का। अरे यार समझा रहे हैं, देखो ना इसे। अब कभी भी यदि गलती से आपने ऊपर का सफेद रंग दिया तो ध्यान दीजिए, वो गर्मी लेगा नहीं, लेकिन सूरज कंटिन्यू गर्मी दे रहा है, करा ना तो ले, और जैसे ही लेगा तो नीचवा से करिक्का कहेगा कि हम खींच लेंगे, और करिक्का उष्मा का अच्छा अवशोषक होता है, खींच के अच्छा उत्सर्जक यानी छोड़ देगा तो आपके खोपड़िए पे छोड़ देगा। तो ज्यादातर काला छाता बनाया जाता है। लेकिन फिजिक्स की धज्जी उड़ा दी सब लड़कियां सब। लड़की कहती है सर काला छाता, ऐसे तो अच्छा हम भीगते चल जाएंगे। लड़की काला छाता नहीं लगाती है सब, बाप रे बाप, वो लगाएगी सब रंग बिरंगा छाता। ओ my God, ये अजीब टाइप, वो सब दूसरे दुनिया की है सब, समझ आ गया कि नहीं? लड़की काला छाता नहीं लगाती है सब, वो सबको शर्म लगेगा। ओ my God, हम लोग के घर वाला वो बड़का छतवा दिए थे बकुलिया वाला, उसमें ऐसे ऐसे डंडी रहता था ये वाला, आई वाला आई वाला छतवा दिया था हम लोग को। ऐसे हाँ, स्कूल का छुट्टी होता था ना तो कॉलर में फंसा के लाते थे लोग ऐसे छाता। बहुत हम लोग गजन से पढ़ाई किए हैं लोग। आगे बढ़ जाते हैं, किसी को कोई दिक्कत नहीं है, किसी को कोई दिक्कत नहीं। अच्छा ठंडी में काला कपड़ा, हाँ चलिए ध्यान दीजिए, ठंडी में काला कपड़ा वो लाइट में है, वो ठंडी और गर्मी वाला बात वो लाइट चैप्टर का है। दूसरा एग्जाम्पल आपको क्या देता है, समझिए ध्यान से। दूसरा एग्जाम्पल देता है कि कोई एक गोला है, दो गोला है, एक धातु का है यानी मेटल का है, और एक लकड़ी का है। लड़की नहीं ना लिखा गया, देखो ध्यान से, लकड़ी, ठीक है ना, तो लड़कियां भड़क जाएगी सब। दो धातु का है, इन दोनों को हम गर्म करते हैं, इसको भी 100 डिग्री सेल्सियस गर्म कर देते हैं, इसको भी 100 डिग्री सेल्सियस गर्म कर देते हैं। अब इसमें क्या पूछेगा कि जल्दी ठंडा कौन हो जाएगा, जल्दी ठंडा कौन हो जाएगा? तो भैया ये धातु वाला धाए दे गर्म होगा, धाए दे ठंडा हो जाएगा। इस जो लुसुर लुसुर लकड़ी वाला गर्म होगा तो लुसुर लुसुर ठंडा होगा, तो इसमें भी आंसर हो जाएगा धातु वाला जल्दी गर्म होने के कारण जल्दी ठंडा हो जाएगा। लेकिन इसी को घुमा के पूछता है, घुमा के क्या पूछता है, ध्यान दीजिएगा कि ये जो घुमा के पूछेगा कि दोनों को गर्म करके एक अंधेरे कमरे में रख दिया गया, अब गर्म करके जब अंधेरे कमरे में रख दिए हैं तो कौन चमकीला दिखेगा? आप बताइए, इन लक, धातु यानी मेटल और लकड़ी में चमकीला कौन दिखेगा? आप बताइए, इसमें गर्म ठंडा नहीं कर रहा है, कर रहा है कि थोड़ा सा गर्म कर दिए हैं 100 डिग्री, 100 डिग्री पे कोई लोहा लाल नहीं हो जाता है, 700 डिग्री पे ले जाएंगे तब लाल होगा, ऐसे 100 डिग्री पे लोहा लाल नहीं होता है। तो कह रहे कि 100 डिग्री गर्म किए हैं तो चमकीला कौन दिखेगा, ये बताइए। हाँ, मेटल वाला चमकीला दिखेगा, धातु। हाँ चलिए ठीक है, वेरी गुड, ये चमकीला दिखेगा। तो यही आपका तीन एग्जाम किरचॉफ में आता है। या तो पूछ देगा सीधे ये किसका नियम है, तो किरचॉफ का नियम है। हालांकि जब हम आपको इलेक्ट्रिसिटी पढ़ाएंगे तो वहां किरचॉफ के दो नियम आएंगे, वहां भी पढ़ाएंगे। ये किरचॉफ समझ में आ गया। अब वो एग्जाम्पल समझिए जो आप जो हैं वो डेली लाइफ में देखें। देखिए एक ले लीजिए, बेंच ले लीजिए इस तरह से, एक बेंच है, ये लोहा का है, और एक बेंच है लकड़ी का, लकड़ी का है। इस ससुरा को गर्मी के दिन में धूप में क्या करना है, धूप में छोड़ दीजिए। गर्मी का दिन है, मई जून का महीना, धूप में छोड़ दीजिए। दोनों को एक पास रखिए, एगो लकड़ी का बेंच रहेगा, एक ठो लकड़ी हो जाएगा, एगो लोहा का हो जाएगा, ठीक है। अब एक काम कीजिए, दोनों पे बैठने जाइए, लकड़ी वाले पे बैठेंगे तो कहेंगे ओ भाई गॉड बहुत गर्म है, और अगर लोहा वाले पे बैठ गए ना तो दाग देगा आपका, समझ में आ गया ना, झोंस देगा एकदम भयानक। क्यों? क्योंकि ससुरा बहुत जल्दी अवशोषित कर लेता है। क्या कर लेता है? अवशोषित कर लेता है। क्या करेगा भैया? अवशोषित कर लेगा। तो किरचॉफवा बोला था कि छोड़ियो देगा जल्दी, तो चलिए इसको हम ठंडी के दिन में एग्जाम्पल लेते हैं। ठंडी के दिन में अपने छत पे एक लकड़ी का बेंच रख दीजिएगा और उसी के बगल में एक लोहे का बेंच रख दीजिएगा। और आप क्या कीजिएगा, सुबह सुबह भोर में जाइएगा छह बजे, जब दिन सुबह निकलेगा भोर में, धूप के निकलने से पहले, या एकदम भोर सुबह सुबह उठिएगा बरस वरस करके और लकड़ी वाले पे बैठिएगा। बैठेंगे तो कहेंगे एकदम पल्ला लग रहा है, पल्ला समझते हैं, ठंडा चीज़, ए, पल्ला लग रहा है, ठंडा लग रहा है। और लोहा वाले पे बैठेंगे तब? हाँ? कहेगा ये कड़कड़ा के एकदम ठंडा लग रहा है, एकदम, कहेगा ये बाप रे एकदम कड़कड़ा के ठंडा लग रहा है। समझ में आ रहा है कि नहीं आ रहा है? लोहा वाले पे। नहीं समझ में आया? साउंड कम आ रहा है। साउंड कैसे कम आएगा? आप देखो तो साउंड ज़्यादा आ रहा है कि नहीं आ रहा है? इतना तेज पढ़ाएँगे। सब ये सब कन्फोर्ड है सब। समझ में आ गया? वुड वुड। एगो लड़की घुसिया के करी सर, लड़की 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 नहीं ना लिखे हैं। ल, क, ड़ी। लकड़ी लिखे हैं वो, लड़की बोलती है। आ गया गया। किरचाफ का नियम खत्म हो गया। किसी को किसी को और कोई दिक्कत है कमेंट वमेंट में तो बताएँगे। किरचाफ का नियम समझ में आ गया, ठीक है? आगे बढ़ जा। किरचाफ के नियम के हिसाब से काली वस्तुएँ ज़्यादा उष्मा सोख लेती हैं। धातु और काली वस्तुएँ उष्मा सोख लेती हैं। तो जितनी भी काली वस्तु होती हैं वो सब के सबको क्या कहा जाता है? ब्लैक बॉडी। क्या कहा जाता है? ब्लैक बॉडी उष्मा सोख लेती है। कृष्ण पिंड कहा जाता है। ब्लैक बॉडी वैसी चीज़ें जो उष्मा सोखती हैं उन्हें ब्लैक बॉडी कहते हैं। हंड्रेड परसेंट सोख ली तो परफेक्टली ब्लैक बॉडी हो गई। दुनिया में कोई भी चीज़ हंड्रेड परसेंट है नहीं। हमारा नॉलेज, आपका नॉलेज, इवन एपीजे अब्दुल कलाम का नॉलेज, किसी का भी नॉलेज हंड्रेड परसेंट कोई भी चीज़ नहीं है। तो कुछ ना कुछ गुंजाइश है। तो दुनिया की कोई भी चीज़ जो अगर अपनी उस रोशनी को या उष्मा को खींच लेती है तो उसे कहा जाता है ब्लैक बॉडी। काजल जो है एक तरह का ब्लैक बॉडी है, काला कपड़ा ब्लैक बॉडी, भैंस एक ब्लैक बॉडी। तो ब्लैक बॉडी भी आपको समझ में आ गया, किरचाफ का नियम समझ में आ गया। किसी को किरचाफ के नियम में प्रॉब्लम नहीं होगा, बच्चों का नियम है, ये एक नियम में बहुत ज्यादा प्रॉब्लम होगा। देखो भैया किसमें, थर्मोडायनामिक उष्मागतिकीय निकाय, थर्मोडायनामिक उष्मागतिकीय निकाय, उष्मा गतिकीय गतिकीय निकाय। इसको ना इंग्लिश में हम बताए, जब हम पढ़ते थे ना नाइन्थ में तो हमको यही समझ में नहीं था ये कौन चीज होता है निकाय। इस टोटल चीज में हमको ये भी नहीं समझ में आता था गतिकी क्या है, बस हमको ये समझ में आता था कि उष्मा है, ठीक है। ये समझ में कि क्या लिखा है, गतिकीय निकाय। इंग्लिश में लिखता था thermo dynamic system, thermodynamic system. अब इसको समझिए भैया, हम जो गलती की है आप लोग नहीं कीजिएगा। हम लोग के मास्टरों साहब थे लोग तो तोड़ तोड़ के समझाए थे, बहुत अच्छे टीचर मिले हम लोग को। तो देखिए उष्मा का तो मतलब समझते हैं, गतिकी मतलब होता है गति करना। क्या करना? गति करना। निकाय मतलब दुनिया की कोई भी चीज जो आपके काम आती है ना उसे सिस्टम या निकाय कहते हैं। जैसे कलम हमारे काम आती है, सिस्टम है, एक कैमरा हमारे काम आता है, ये भी एक निकाय है। तो निकाय का मतलब होता है मशीन। निकाय बोले तो मशीन, मशीन समझ में आ रहा है? निकाय मतलब क्या होता है? मशीन। अरे भैया दुनिया का अब मशीन बताएँगे हम। Everything which <coughs> which are help uh, which help the work of human system is known as machine. तो देखिए दुनिया की कोई भी चीज मशीन तो सिंपल चीज होता है। तो निकाय का मतलब होता है मशीन। उष्मा गतिकीय निकाय मतलब ऐसी मशीन जो उष्मा से चलती हो, उष्मा से। गति मतलब क्या होता है? चलना। गति मतलब चलना। डायनामिक मतलब क्या होता है? हिलना डुलना। तो ऐसी मशीन जो उष्मा से हिले डुले या आगे पीछे घसके उसे कहते हैं उष्मा गतिकीय निकाय। उसे क्या कहते हैं? उष्मा गतिकीय निकाय। क्या साइकिल उष्मा गतिकीय निकाय है? साइकिल उष्मा गतिकीय निकाय है? कोई बोले भैया साइकिल उष्मा गतिकीय है?
ज्योति कुमारी करिए कि लड़कों की भी बुराई कीजिए। लड़कों की बुराई क्या करना है? उसको पता है कि हम भोद्दा है। लड़कियों में इसलिए होता है कि उसको पता है कि हम भोद्दा है, उसको वो भोद्दा है, उसको पता नहीं कि हम भोद्दा है। लड़का कम से कम पता है, वो बोक है तो अपने आप को स्वीकार कर लेता है, बोक है। उसको बोलेंगे अरे गधा, तो समझ जाएगा, सर गलत थोड़ी बोल रहे हैं, हम तो गधा ही है। बुक कैसे लें यार? दुकान पे जाके बुक ले लो या अमेज़न पे ले लो। चलिए सुनिए ध्यान से। मोटरसाइकिल का इंजन उष्मागतिकी है, बता भैया। मोटरसाइकिल का इंजन उष्मागतिकी है। मोटरसाइकिल का इंजन उष्मागतिकी है। यस यस, समझ गया सब, वाह भैया वाह, समझ गया था। दुनिया का कोई भी इंजन बिना आग लगाए चलवे नहीं करता है, बिना आग लगाए नहीं चल सकता। उष्मागतिकीय निकाय है। आजकल आदमी भी उष्मागतिकीय हो गया, उसको तनी से आग लगा दीजिए ना, और तोरे बारे में ऐसे कह रहा था, तुरंत वो में इंजन पकड़ लेगा, उसका गति होने लगेगा, उष्मागतिकीय हो जाएगा। <laughs> हाँ दे भाई साहब, ये तो समझ में आ गया। तो उष्मागतिकीय निकाय इंजन एक प्रकार का उष्मागतिकीय निकाय है। उष्मागतिकीय निकाय में तीन गो नियम जो है, पहला नियम है उष्मागतिकीय का नियम। इसमें कहता है कि आप डायरेक्ट उष्मा उत्पन्न ही नहीं कर सकते हैं। हम आपसे कहते हैं तनी तनी डायरेक्ट उष्मा निकालिए तो नहीं कर सकते हैं। उष्मा आप लाएँगे किसी दूसरी वस्तु से, चाहे कागज जला के लाइए, हाथ रगड़ के लाइए, पेट्रोल जलाइए, बम जलाइए, कुछ करिए, लेकिन डायरेक्ट आप उष्मा नहीं ला सकते, डायरेक्ट उष्मा नहीं ला सकते। तो कहा जाता है कि उष्मा उत्पन्न को नहीं कर सकते और ना ही उस उष्मा को खत्म कर सकते हैं। उस उष्मा को आप दूसरे चीज में लाए थे और दूसरे चीज में खत्म करेंगे। जैसे कागज है, जैसे क्या है, कागज है, हम कागज को जलाएं, उष्मा निकली और ये उष्मा धुआँ बन के हवा में मिल गया, वो धुआँ प्रदूषण बन गया, प्रदूषण किसी का जान लिया, जान लिया आदमी मर गया, जला दिया गया, जला दिया गया, फिर दूसरे चीज में मिल गया, ये चेन चल रहा है ससुरा पूरा का पूरा। तो उष्मागतिकी का पहला नियम ऊर्जा संरक्षण पर आधारित है, ऊर्जा संरक्षण पर आधारित है। उष्मागतिकी का पहला नियम किस पर आधारित है? ऊर्जा संरक्षण पर आधारित है। उष्मागतिकी का पहला नियम किस पर आधारित है? ऊर्जा संरक्षण पर आधारित है। किसी को कोई दिक्कत है? आगे बढ़ जाए। किसी को कोई दिक्कत नहीं? सर यहाँ मेरा बुक 115 में मिला है भाई, थोड़ा दूर होगा, थोड़ा दूर होगा डिस्ट्रीब्यूशन से, इसलिए हो गया। उष्मागतिकी का पहला नियम, अब बताइए ना, हम चाहते हैं कि हमारा बुखार लग जाए, नहीं लगेगा, पहले उसके लिए हमको बीमार पड़ना पड़ेगा। तो उष्मा ना तो उत्पन्न हो सकती है ना तो नष्ट हो सकती है, इसे एक रूप से दूसरे रूप में लाया जा सकता है। समझ आ गया कि नहीं आ गया? ये उष्मा हो गया।
उष्मा गतिकी का दूसरा नियम कहता है कि आपका दिमागे सटक जाएगा, सुनिएगा तो। पहली बार जब हम भी पढ़े थे ना उष्मा गतिकी का पहला नियम नाइन्थ में तो हम अपने आप को समझ गए थे कि हमारी औकात से बाहर का चीज़ है साइंस। बाद में समझ में आया कि हमारा टीचर गलत पढ़ाया था, वो ओकरे ऊपर से चल गया था। सुनिए ना क्या कर रहा था। उष्मा गतिकी निकाय में उष्मा कभी भी कभी भी नष्ट नहीं होती है, बल्कि कुल किसी निकाय को दी गई कुल उष्मा का कुछ भाग उसके आंतरिक ऊर्जा में बह जाता है, बाकी शेष उष्मा से उसे कार्य किया जाता है। हम कह भाई साहब, ये हमरे से तो समझे में नहीं आता, ये क्या बोल रहा है। उष्मा गतिकी का पहला नियम। दूसरा नियम समीकरण समझे में नहीं आता है, उष्मा गतिकी का दूसरा नियम। किसी व, किसी निकाय द्वारा किसी उष्मा गतिकी निकाय को दी गई कुल ऊर्जा का कुछ भाग उसके आंतरिक भाग को गर्म करता है, बाकी भाग से कार्य होता है। दिमागे बाउंस कर गया। तो दूसरा नियम समझ में आ रहा है कि नहीं? क्यों बराबर? आगे बढ़े। सोहन जी कह रहे हैं कि सर हमको भी दूसरा नियम नहीं समझ में आता है। कोई दिक्कत नहीं बाबू, नहीं समझ में आता, बता देते हैं। दूसरा नियम कहता है किसी व, किसी वस्तु को दी गई उष्मा उसे क्या करती है, पहले तो उसके आंतरिक ऊर्जा को बढ़ाएगी, delta U plus W, delta U plus W. समझ में आ गया कि नहीं आ गया? आगे बढ़ गया। डेल्टा यू प्लस डब्ल्यू यानी ऊर्जा क्या हो सकती है, संरक्षित रहेगी। ऊर्जा क्या रहेगी भैया, संरक्षित रहेगी। ऊर्जा क्या हो गई भैया, संरक्षित हो गई। किसी को कोई दिक्कत नहीं। एक सेकंड रुक जाओ। क्यू बराबर डेल्टा यू प्लस डब्ल्यू, ये ऊर्जा संरक्षित पे रह गई। अब इसको ध्यान से देखिए, ये समीकरण 100% सर्टिफाई कर देगा इसको। कैसे, देखिए ध्यान से। अब यहां आप थोड़ा सा कंसंट्रेट होकर पढ़ेंगे तो आपको समझ में आ जाएगा। क्यू जो है किसी वस्तु को दी गई उष्मा है, किसी वस्तु को दी गई उष्मा है, और यू जो है उस वस्तु का खुद का टेम्परेचर है। अब ऐसे समझिए, एक तावा है, भले ध्यान से समझिए, कमेंट रोकिए। एक तावा है, इस तावे पर अगर आपने 100 कैलोरी उष्मा दिया, कितना दिया, 100 कैलोरी उष्मा दिया या 100 जूल उष्मा दिया किसी तावे को रोटी बनाने के लिए, तो क्या वह तावा 100 कैलोरी ऊर्जा वो रोटी को दे देगा? नहीं देगा। अगर चूल्हा 100 कैलोरी दे रहा है तो उसका तावा ही 20 कैलोरी अपने पास रख लेगा कि भैया हमरा गर्म करना पहले, पहले किसको गर्म कर, हमको गर्म कर, तब ते दूसरा का को गर्म कीजिए। तो ये जो समीकरण है, ये वाला जो समीकरण है, ये फुल टू पहले को समीकरण को क्या कर देता है, संरक्षित कर देता है। कहने का सेंस क्या है कि तावा को अगर आप दिए 100 कैलोरी तो 20 कैलोरी वो खुद रख लेगा, बाकी 80 कैलोरी से आपका क्या करेगा, काम करेगा। नहीं समझ में आया? चलिए देखिए यहां ध्यान से समझिए, हमको क्लास का टाइम बता दीजिए। हाँ बाबू, हम यहाँ समझाते हैं, फ़र्स्ट लॉ में ही दिया रहेगा क्योंकि ये फ़र्स्ट लॉ को ही संतुष्ट करता है। समझिए ध्यान से, यहाँ पर Q बराबर Q जो है वो दी गई उष्मा है, ये उस मशीन का टेम्परेचर है और ये उस मशीन द्वारा किया गया कार्य है। जैसे हम किसी वस्तु को, किसी कुकर को या किसी तावे को यदि 100 कैलोरी ऊर्जा देते हैं तो 20 कैलोरी खुद रख लेता है, बाकी 80 कैलोरी से क्या करता है, काम करता है, बाकी 80 कैलोरी से वो काम करता है। किसी को कोई दिक्कत? लेकिन एक बात बताइए, जब इसको 20 मिल गया तो फिर आगे ये 20 नहीं लेगा। अब हम 100 देंगे तो ये जीरो लेगा और उसके बाद हचाक से पूरा का पूरा 100 काम करेगा, करेगा कि नहीं करेगा? तो तवे पे पहली रोटी देर से क्यों निकलती है कि जब आप तवा को 100 कैलोरी ऊर्जा देते हैं तो पहली रोटी को वो 100 नहीं देता है बल्कि 80 देता है।
अब पहले वो खुद 20 कैलोरी रख लेता है और उसके बाद ये क्या देता है, फिर दूसरी रोटी को पूरा का पूरा सौ देता है। तो ओवरऑल में अगर देखेंगे तो समीकरण के इस साइड भी सौ है, समीकरण के इस साइड भी सौ है, यानी इधर भी सौ है, इधर भी सौ है। तो ये ऊर्जा संरक्षण पर यह समीकरण पूरी तरह से क्या हो जाता है, कंप्लीट हो जाता है। तो ये जो समीकरण है उष्मा उष्मागतिकी का, तो ये जो पूरी तरह से क्या हो जाता है, फ़र्स्ट नियम को फॉलो कर फॉलो कर देता है। तो कहेगा कि ये यह समीकरण किस पर आधारित है, यह समीकरण किस पर आधारित है, तो आप क्या कहेंगे कि यह समीकरण ऊर्जा संरक्षण पर आधारित है। इसका सबसे अच्छा एग्जाम्पल आप समझिए, ट्रेन के इंजन को जल्दी बंद नहीं करता, या बुलेट जो गाड़ी होती है बुलेट, वो जल्दी शुरुआत में तेज नहीं भागती है। रीजन समझिए, बुलेट का इंजन बहुत बड़ा होता है, तो बुलेट में पेट्रोल जब जलता है तो उसने मान के चलिए कि वो 500 कैलोरी ऊर्जा दे रहा है, बुलेट 500 कैलोरी ऊर्जा दे रहा है। तो बुलेट का इंजन इतना बड़ा होता है कि ये कहता है कि भैया पहले हमको 200 कैलोरी हमको खुद चाहिए। 200 कैलोरी क्या चाहिए? अरे भाई मिर्जापुर वाला, चलो ध्यान दो <clears throat> तो बुलेट कहता है कि भैया हमको 200 कैलोरी खुद दे दो, तो अचानक 200 कैलोरी थोड़ी हो जाएगा। मान लीजिए चलिए आपको 200 200 किलो पानी पीना है तो एक अचानक से नहीं ना पियेंगे, धीरे धीरे पियेंगे। और बुलेट को बचा कितना, 300। इसीलिए बुलेटवा शुरू में ससुरा बुलेट का इंजन बनाता है, बनाता है, ऊर्जा बनाता है, लेकिन वो डेल्टा यू में चला जाता है। डेल्टा यू बोले तो मशीन, डेल्टा यू बोले तो मशीन, वो कहाँ चला जाता है, मशीन में चला जाता है, डेल्टा यू, समझ में आ गया। <laughs> तो ये डेल्टा यू चला गया मशीन में। अब जब धीरे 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 बुलेट को पंद्रह मिनट चला देंगे तो अब बुलेट कहेगा कि हाँ भैया अब हम पूरी तरह गर्म हो गए, अब हमको ऊर्जा नहीं चाहिए। अब बुलेट देगा 500, तो बुलेट को गाड़ी को मिलेगा 500, अब धड़ाधड़ चलेगा। तो कोई भी इंजन जब तक पूरी तरह से गर्म नहीं हो जाता तब तक वो फुल पावर पे काम नहीं करेगा। इसलिए बड़ी बड़ी ऊष्मागतिकीय मशीनें जैसे ट्रक, ट्रेन, हवाई जहाज, ये सबको कभी बंद नहीं किया जाता है, क्योंकि पता है कि अगर मान लीजिए कि बंद कर दिए तो शुरुआत के देर में वो फुल कैपेसिटी से काम नहीं करेगा, बल्कि वो पहले अपने में ऊर्जा क्या कर लेगा, रख लेगा। तो ये है ऊष्मागतिकी का प्रथम नियम को समीकरण द्वारा क्या कर दिया, हम स्थापित कर दिए। प्रथम नियम को किसके द्वारा स्थापित कर दिए, समीकरण द्वारा स्थापित कर दिए। आगे बढ़े। ब्रह्मचारी पूछ रहा है कि रोटी किस विधि द्वारा होता है? रोटी चालन विधि द्वारा उष्मा लेता है। रोटी जो होता है चालन विधि द्वारा उष्मा लेता है। आगे बढ़े। स्टेशन पे ट्रेन बंद करा जाता है बबुआ, स्टेशन पे जब ट्रेन बंद कर दिया जाता है ना, तो जब समझिए कि उसको एक दो दिन तक नहीं चलना है, तभी पता चलता है तीन घंटे बाद ट्रेन को चलाना है तो बंद नहीं करते हैं, जल्दी बंद नहीं करेंगे। क्यों? क्योंकि अगर ट्रेन बंद हो गया तो भाई साहब, ट्रेन अगर बंद हुआ तो ट्रेन के इंजन कहता है कि भैया हम इतना बड़ा इंजन है, तीन कमरा बराबर हम ही हैं, हमको तुम पांच हजार कैलोरी दोगे तब हम हीट होंगे, तब हम हीट होंगे। और कहता है कि तुम बीस हजार कैलोरी दोगे तब हम चलेंगे, यानी डब्ल्यू फॉर वर्क, काम करेंगे। तो काम करने के लिए बीस हजार, और ससुरा अपने सोख जाता है पांच हजार, और ट्रेन की जो इंजन बनाती है भैया वो बनाती है बीस हजार।
लो तो भैया अगर ट्रेनवा को बंद कर दिए, ट्रेनवा को क्या कर दिए, बंद कर दिए, ट्रेन को जब बंद कर दिए, अचानक स्टेशन मास्टर सिग्नल दिया कि ना ना ग्रीन हो गया, जाओ जाओ, ले ससुरा बंद कर दिया था, तो बीस हज़ार बनाएगा, तो जब बीस हज़ार बनाएगा तो <clears throat> तो बीस हज़ार में से पाँच हज़ार यही ले लेगा, इसको मिलेगा पंद्रह हज़ार। तो कहेगा तो ट्रेन नहीं चलेगा, इसलिए उसको झक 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 क्या करता है, गर्म किया रहता है कि भैया तुम अपनी वाली वैल्यू लिए रहो, ताकि जो जैसे हम ऊर्जा देंगे वो ऊर्जा क्या हो जाएगी, काम में बदल जाएगी। तो ऊर्जा संरक्षण के नियम पर यह आधारित हो गया कंप्लीटली। इसका समीकरण Q बराबर delta U plus W, Q बराबर डेल्टा U plus W, जहां डेल्टा U दी गई उष्मा है, सॉरी Q दी गई उष्मा, डेल्टा U जो है वो मशीन द्वारा सोखी गई उष्मा, और W ये। क्या इसमें ऊर्जा बर्बाद हुई है? नहीं, वो दो भागों में बट गई है, बर्बाद नहीं है बल्कि दो भागों में बट गई है, अर्थात ये ऊर्जा संरक्षण पर आधारित हो गया। किसी को अभी तक में दिक्कत है तो बोलिए, ये समीकरण हो गया, इसको गलती से समीकरण को गलती से हम नियम नंबर दो बोल दिए थे, बोलना चाहिए था कि समीकरण है, तो हमने गलती से क्या बोल दिया था, नियम नंबर दो। एक्चुअली ये समीकरण जल्दी समझ में नहीं आता है, किसी को समीकरण में तो दिक्कत है तो बोलिए, कोई दिक्कत नहीं है, आगे बढ़ जाए, चलिए कोई दिक्कत नहीं। दूसरा नियम जो है ऊष्मा का प्रवाह। दूसरा नियम क्या है, ऊष्मा का प्रवाह, फ्लो है, फ्लो, ऊष्मा का प्रवाह यानी फ्लो है। इसके हिसाब से कहा गया है कि ऊष्मा जब भी जाएगी तो किसी गर्म वस्तु से किधर की ओर जाएगी, किसी भी ठंडी वस्तु की ओर। किसी गर्म वस्तु से हमेशा ऊष्मा ठंडी वस्तु की ओर आएगी और कभी भी ठंडी से गर्म की ओर नहीं आ सकती है। ये ऊष्मा गतिकी का दूसरा नियम है, इसको समझने में कोई दिक्कत नहीं, तो सबको पता है, सबको पता है। रजाई में घुस जाइए, मान के चलिए रजाई में कोई दो घंटा से घुसल है, क्या है, रजाई में कोई दो घंटा से घुसल है, समझ गया, किसी कोई दिक्कत? या रजाई में कोनो दो घंटा से घुसल है और कोई बेचारा मार्केट से रात में आया, कहीं दस बजे से क्लास व्लास करके आया और ठंडा, और वो घुस गया रजाइये में, वो किसमें घुस गया, रजाई में। तो ई वाला कहेगा भाग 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 ससुरा कहीं का, क्यों भगाता है उसको पता है, क्योंकि इसको पता है उष्मा गतिकी का दूसरा नियम कि गर्म वस्तु से ही ऊर्जा ठंडी वस्तु की ओर आती है। समझ में आ रहा है कि नहीं? आपका हाथ ठंडा है तो किसी का गाल पे सटा दीजिए तो वो चौंक जाता है, जानता है कि पास उष्मा ज्यादा एकरा में चल जाएगा, तब तक जाते रहेगा जब तक बराबर ना हो जाए। उष्मा गतिकी का कौन सा नियम हो गया, दूसरा नियम। आगे बढ़े, सावन कुमार, क्या नाम है भैया, सावन कुमार बोल रहे हैं सर अभी हम ड्यूटी पे हैं, चुपचाप वीडियो देख रहे हैं, अच्छी बात है भैया, ये तो समझ में आ गया। ये वो पूछ रहा है सर रजैया में वो क्या करने जाएगा, ठंडे में मरे वो बाहर। तीसरा नियम देखो, उष्मा गतिकी का तीसरा नियम जिसे कहते हैं शून्य नियम, शून्य नियम या जीरो लॉ, उष्मा गति का शून्य नियम ज़ीरो ला। सचुराई कोई नियम नहीं है, इसको ज़बरदस्ती नियम बनाया गया है। इसी को आधा काट के, सुनिए ध्यान से। उष्मा गतिकी के दूसरे नियम में कहता है कि उष्मा हमेशा गर्म वस्तु से ठंडी वस्तु की ओर जाएगी। और उष्मा गतिकी का तीसरा नियम कहता है कि उष्मा का प्रवाह तब तक ही होगा जब तक दूसरे दोनों का तापमान बराबर ना हो जाए। यदि दोनों का तापमान बराबर होगा तो ना इधर से जाएगी ना उधर से जाएगी, यानी ज़ीरो फ्लो को दर्शाता है। किसको दर्शाता है? ज़ीरो फ्लो को। कैसे? कि देखिए, अगर कोई बॉडी है ए, इसका टेम्परेचर है मान के चलिए कि पंद्रह डिग्री सेल्सियस, कोई बॉडी है बी, इसका भी टेम्परेचर है पंद्रह डिग्री सेल्सियस, कोई बॉडी है सी, इसका भी टेम्परेचर है पंद्रह डिग्री सेल्सियस, तो क्या इसमें उष्मा का फ्लो होगा? नहीं होगा। उष्मा का फ्लो नहीं होगा, ज़ीरो फ्लो होगा। तो एक तरह से देखिए तो ये उष्मा गतिकी का तीसरा नियम जो है वो उष्मा गतिकी के दूसरे नियम को ही अच्छे से परिभाषित किया है। यहाँ कहता है कि उष्मा गति के नियम से कि अगर कोई बस, गर्म वस्तु है तो उस गर्म वस्तु से ठंडी वस्तु की ओर उष्मा का प्रवाह होगा, तो ये तो यही हो गया। और तीसरा कहता है यह प्रवाह तब तक होता रहेगा जब तक कि पूरा तापमान बराबर न हो जाए। इसे उष्मा गतिकी का क्या कहते हैं? शून्य नियम। उष्मा गतिकी का शून्य नियम। किसी को कोई दिक्कत नहीं। क्लास की टाइमिंग हम खुद सेट किए थे, हम अपने को बहुत बड़ा विद्वान समझ रहे थे इसके ई मैटर पे, ऑनलाइन के टेक्निकल के काम में। हम हम तो सब काम करिए लेते हैं, हम सारा काम किए, आपका रेलवे के बैच में गायब हो गया। तो हमको दिल्ली बात करना पड़ा डेवलपिंग के पास, वो सुधारा, कहा कि सर सैटरडे संडे आप पूरा बैच ही उड़ा दिए। केवल हमको क्या हुआ, हमें जोड़ना था सैटरडे संडे का क्लास, तो हमने क्या किया, सैटरडे संडे का क्लास जोड़े, वो पूछा कि बाकी को हटा दें, हम गलती से टिप कर दिया, हाँ हटा दिए, तो आपका मंडे टू फ्राइडे वाला क्लास वो हटा दिया। आप में प्रीवियस दिख रहा है, <laughs> मंडे टू फ्राइडे वाला हटा दिया, बहुत दिक्कत हो गया, इसलिए अभी केवल सैटरडे संडे उसको डेवलप, अब उसमें डेवलपर टीम उसे सुधार रही है। तो ये उष्मा गतिकी का तीनों नियम हो गया। इन तीनों नियम में उम्मीद करते हैं आपको कोई प्रॉब्लम नहीं होगा। तीनों नियम हो गया, आपको उम्मीद करते हैं इन तीनों नियमों में कोई दिक्कत समझ में नहीं आया होगा। उष्मा गतिकी का तीनों नियम। न्यूटन लॉ ऑफ कूलिंग काहे बेचैन हो बबुआ, अभी सब समझा देंगे। Newton law of cooling, thermometer, thermometer Hindi में कहते हैं तापमापी, तापमापी। थर्मामीटर का पहली बार खोज किसने किया था, कितने लोग बता सकते हैं? पहला थर्मामीटर किसने खोजा था? आंसर कितने लोग दे सकते हैं? एक आदमी कह रहे हैं सर पीडीएफ में थर्ड लॉ है ये नहीं है, नहीं है तो इसीलिए थर्ड लॉ दुनिया में होता ही नहीं, इसलिए नहीं पढ़ा है। एगो लड़का कह रहा है हमने मास्टर साहब थर्ड लॉ भी पढ़ा है, हम कहो बउआ कहीं का सेकंड लॉ कर खींच के थर्ड लॉ कर दिए तो तू समझ रहा बहुत बड़ा हुए, दोनों बतिया बराबर है यार, किसी को कोई दिक्कत? सबसे पहला खोज किसने किया था? देखिए भैया गैलीलियो ने खोजा था, फर्स्ट थर्मामीटर गैलीलियो ने खोजा था, लेकिन उसे थोड़ा बांस बराबर मोट था, मुंह फाड़ देता था तापमान निकालने में, गैलीलियो। तो बाद में पतारका थर्मामीटर निकाला था फारेनहाइट, पतरका थर्मामीटर कौन निकाला? फ़ारेनहाइट। मोटका थर्मामीटर बाँस बराबर मुँह फाड़ दे। तो पहला पहला थर्मामीटर किसने निकाला? गैलीलियो। उसके बाद फ़ारेनहाइट। गैलीलियो और गैलीलियो के बाद किसने निकाला था भैया? फ़ारेनहाइट ने। आगे बढ़े। चलिए ठीक है। कुछ थर्मामीटर के नाम आप जानते होंगे, तीन चार ठो, जिसमें आप सेल्सियस जानते होंगे, फ़ारेनहाइट जानते हैं, केल्विन जानते हैं, रोमर जानते हैं। ये चार फ़ेमस फ़ेमस है सर। ये चारों क्या है सब? फ़ेमस है सब। क्या है भैया? फ़ेमस है। तो इनको बारे में हम लोग कुछ कुछ फ़ेमस हैं लोग तो इनके बारे में समझ जाते हैं। पहला जो फ़ेमस है, सेल्सियस, फ़ारेनहाइट, केल्विन, रोमर। ठीक है? अब इससे आपको एग्ज़ाम में दो क्वेश्चन पूछते हैं बबुआ। पहला क्वेश्चन पूछता है कि इसकी मैक्सिमम वैल्यू क्या होती है और दूसरा पूछता है इसकी मिनिमम वैल्यू क्या होती है। तो देखिए, हाई वैल्यू और लो वैल्यू, मैक्सिमम मिनिमम नहीं होता है, एक हाई वैल्यू होती है, क्या होती है? हाई वैल्यू, एक लो वैल्यू होती है। लो से नीचे जाएँगे ना तो उतना अच्छा नहीं नापेगा, नापेगा लेकिन उसने अच्छा नहीं जाए। जैसे किसी बंदूक को कहते हैं कि 400 मीटर रेंज है, 400 मीटर रेंज है, तो आप बताइए आप 410 मीटर पर रहेंगे तो आप नहीं मरिएगा? हाँ पक्का मरेंगे। ये कहने का मीन्स क्या है इसका कि ये बंदूक की गोली 400 मीटर तक एक्यूरेट सीधा जाएगा, इसके बाद ये धीरे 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 डाउन होगा। आप यहाँ खड़ा होकर कहेंगे देखो ससुरा कहीं का चार सौ ना है, मार के दिखाओ, मार के दिखाओ, मार देगा, सोचा ऐजा निशाना लगेगा, ऐजा लगेगा, समझा? देखो डिग्री सेल्सियस जो होता है इसका एक होता है हाई वैल्यू, एक होता है लो वैल्यू। तो पहले लो लिखना चाहिए तो पहले ही हाई लिख दिए। लो वैल्यू कितने लोग बता सकते हैं लो वैल्यू और हाई वैल्यू में इसका? ये ज़ीरो डिग्री सेल्सियस से शुरू होता है सौ डिग्री सेल्सियस से, ये बत्तीस डिग्री फ़ारेनहाइट से 212 डिग्री, ये दो सौ तिहत्तर से तीन सौ तिहत्तर, और ये ज़ीरो से अस्सी, ज़ीरो से कहाँ जाता है अस्सी। इसको चार बार बोलिएगा आपको जाना पहचाना सा लगेगा। सेल्सियस जो होता है वो क्या होता है ज़ीरो से सौ, सेल्सियस ज़ीरो से सौ, फ़ारेनहाइट बत्तीस एक सौ बारह, फ़ारेनहाइट किसी को दिक्कत? एक बार इसको देखिए अच्छे से, अभी आपको दिमाग में बैठ जाएगा, एक बार बैठ जाएगा तो याद हो जाएगा। बत्तीस से दो सौ बारह, दो सौ तिहत्तर से तीन सौ तिहत्तर, दो सौ तिहत्तर से तीन सौ तिहत्तर। लो हाई याद रखिएगा, अभी रिलेशन आप निकाल सकते हैं, याद रहेगा। माइनस दो सौ तिहत्तर नहीं होता यार, तब बेवकूफी क्या कर रहा हूँ, माइनस दो सौ तिहत्तर नहीं होता है। सेल्सियस का क्या होगा, चलिए यहाँ दिखाते हैं। हम यहाँ लिखते हैं एकदम शॉर्टकट में, देखिए यहाँ लिख देते हैं सेल्सियस, फ़ारेनहाइट, केल्विन, रोमर। देखिए ज़ीरो से सौ, बत्तीस से दो सौ बारह, दो सौ तिहत्तर, तीन सौ तिहत्तर, ज़ीरो अस्सी, काम खत्म। काम क्या हो गया? खत्म हो गया। याद रखेंगे कैसे? ज़ीरो से सौ, सेल्सियस ज़ीरो से सौ, फॉरेनहाइट बत्तीस से दो सौ बारह, फॉरेनहाइट बत्तीस से दो सौ बारह, फॉरेनहाइट बत्तीस से दो सौ बारह, केल्विन दो सौ तिहत्तर, तीन सौ तिहत्तर, दो सौ तिहत्तर से तीन सौ तिहत्तर, दो सौ तिहत्तर, तीन सौ तिहत्तर। उसके बाद रोमर ज़ीरो अस्सी ज़ीरो अस्सी, रोमर ज़ीरो अस्सी ज़ीरो अस्सी ज़ीरो अस्सी, हो गया। देखिए हम अब इनमें रिलेशन निकालना है। क्या निकालना है? रिलेशन, रिश्तेदारी इनको निकालना है, रिलेशन। तो रिलेशन के लिए क्या एक फॉर्मूला होता है? देखिए ध्यान से, रिलेशन का एक सिंपल फॉर्मूला होता है, thermometer thermometer minus low value बटा high minus low, high minus low. देखो जो थर्मामीटर है उसमें से लो वैल्यू निकालिए और उसके बाद से हाई वैल्यू में से लो वैल्यू निकालिए। भैया हमेशा घटाया जाता है लो वैल्यू को, बड़ी चीजों को घटाएँगे कैसे? यहाँ देखो ये लो वैल्यू यहाँ भी घटा है, लो वैल्यू यहाँ भी घटा है, यही हो गया, रिलेशन निकल गया। कैसे रिलेशन निकालना? थर्मामीटर माइनस लो बटा high minus low, thermometer minus low बटा high minus low, thermometer minus low बटा हाई माइनस लो, थर्मामीटर बटा लो माइनस लो, लो लो नहीं बोल रहे हैं, जैसे देखो थर्मामीटर यहाँ से ले रहे हैं Celsius, Celsius minus low zero degree बटा हाई वैल्यू इसका है सौ माइनस ज़ीरो, हो गया। ये सेल्सियस का रिलेशन हो गया। फॉरेनहाइट का रिलेशन निकालना है तो थर्मामीटर की जगह क्या हो जाएगा? Fahrenheit F minus low value, low कितना है बत्तीस बटा हाई माइनस लो, हाई कितना है दो सौ बारह, लो कितना है बत्तीस। इस तरह केल्विन का निकालेंगे, केल्विन माइनस लो, देखिए थर्मामीटर माइनस लो दो सौ तिहत्तर बटा हाई माइनस लो तीन सौ तिहत्तर माइनस दो सौ तिहत्तर, तीन सौ तिहत्तर माइनस दो सौ तिहत्तर। फिर अगला निकालिए रोमर का, thermometer minus low, Romer minus zero बटा हाई माइनस लो अस्सी माइनस ज़ीरो, अस्सी माइनस ज़ीरो। निकाल के रखिए, निकालिए निकालिए। सर मैप ज्योग्राफी की क्लास भी चलाना सैटरडे संडे को? नहीं भैया, सैटरडे संडे को मैप ज्योग्राफी का क्लास नहीं चलेगा। भाई साहब मेरे ऊपर बहुत जिम्मेदारी है, अनाथ आश्रम है, गरीब लोग हैं लोग, ये लोग हमारा सैटरडे संडे इंतजार करते हैं और एक सैटरडे मिस हुआ ना तो एक हफ्ते इनको तकलीफ उठानी पड़ती है। एक सैटरडे मिस हो गया तो शायद किसी के यहाँ अगले हफ्ते तीन टाइम की जगह दो ही टाइम खाना बने। तो मेरे लिए ज़रूरी है, टीचर भी हैं, लेकिन कुछ और चीज़ें भी ज़रूरी हैं, समझ के चलिए थोड़ा सा। आगे बढ़े। एक आदमी कह रहे हैं कि सर उष्मागतिकी पे जो नियम आप ट्रेन के इंजन पे समझाते हो मोटरसाइकिल पे भी लागू होता है। हाँ लागू होता है, बट मोटरसाइकिल का इंजन इतना कम होता है कि बहुत कम ऊर्जा लेता है वो। अब इसको घटाइएगा भैया, घटाइए, ये कितना हो जाएगा? C by hundred, C by hundred, इसको घटाइए, एफ माइनस बत्तीस बटा इसमें से घटाइए दो सौ अस्सी हो जाएगा। घटाइए तो कितना हो जाएगा? दो सौ अस्सी हो जाएगा। नहीं घटेगा जी, ग्यारह में से आठ गया तीन, ये ये घटाइए, के माइनस दो सौ तिहत्तर बटा तीन सौ तिहत्तर में से दो सौ तिहत्तर घटाएँगे सौ बराबर आर में से जीरो गया तो आर ए बच जाएगा नीचे अस्सी।
आपको नहीं लग रहा है ये उटपटांग रिलेशन है? तो जब उटपटांग, ऐसा तो हम लोग कभी देखे ही नहीं। एक काम करते हैं, इसमें कोई ऐसी संख्या से भाग दे देते हैं ना जो दोनों में सब में भाग भाग कर देते हैं। कितना से भाग दे दिया जाए? तो इसका एलसीएम निकाल के भाग दे देते हैं। ऐसी संख्या जो सब में भाग लग जाए उसे कहा जाता है एलसीएम, लोवेस्ट कॉमन फैक्टर, जो सबको काट दे। अब आप सोचेंगे 80 काट देते हैं तो 80 में तो हाई कट जाएगा, सोच रहा हाई सब चिल्लाने लगेगा सब। तो ऐसी संख्या जिसे भाग देते हैं तो 20 से भाग देते हैं, 20 से सब कट जाएगा। तो यहां लिख देते हैं 20 से भाग देने पर, 20 से भाग दीजिए, 20 पचे सौ, 20 से भाग दीजिए, सब में नीचे 20 से भाग दीजिए। सब में नीचे भाग क्यों दे रहे हैं भैया? क्योंकि इतना बड़ा याद ना रखना पड़े, छोटा याद रखना पड़े। सब में 20 20 से क्या कर देते हैं, भाग दे देते हैं। तो इससे भाग देंगे ऐसे, 20 से भाग देंगे तो 20 पच्चीस सौ, पांच बार में कटेगा। एफ माइनस दो सौ बत्तीस बटा बीस से भाग दीजिएगा तो नौ बार में, कितने बार में कट रहा है जी? 20 से भाग दीजिए तो उसको भाई साहब ये 280 नहीं होगा ना, 180 होगा। ध्यान दीजिए यहाँ पे 212 में से 32 घटेगा तो 180 होगा। वही हम कहेंगे सोचो गड़बड़ कैसे हो गया, यहाँ गलती से मिस्टेक हो गया, 180 ना होगा भाई, छोटा मोटा माइन्यूट आप समझिए, बच्चा तो है नहीं आप लोग, इतना उंगली पकड़ के समझाएगा। 212 में से बत्तीस एक सौ अस्सी, नौ बार में कट जाएगा। के माइनस दो सौ तिहत्तर, तो के माइनस दो सौ तिहत्तर तो ऊपर ही रहेगा, इसमें बीस से भाग देंगे पाँच, इसमें बीस से भाग देंगे तो चार। ई वाला फोटो आप देखे होंगे, ये वाला फोटो देखे हैं ना, आपको बस ये याद रखना है, ये फोटो और ये फोटो। ऐसा निकालने का तरीका नहीं, निकालने का तरीका जानिएगा अभी तभी सॉल्व इसी से करना पड़ेगा। क्या जरूरत है नौटंकी के लिए भी नहीं इतना, ये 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 सी माइनस में याद रखिए इसको, ये और ये याद रखना है। मिनिमम मैक्सिमम वो पूछता है हाई और लो, हाई और लो, याद हो गया? हाँ हाँ अननोन आदमी 180 होगा, गलती से लिख दिए थे। चलिए फॉर्मूला याद हो गया, सी बाई फाइव बराबर एफ माइनस बत्तीस बटा नौ बराबर के माइनस दो सौ तिहत्तर बटा पाँच बराबर R by four, R by four. चार बार बोलिए खूब स्पीड में, अकेले में बैठे हैं तो बैठ खूब अच्छे से पढ़िए। यहाँ पर हम देखें, एक लड़का मेरे व्हाट्सअप पे, कोचिंग के व्हाट्सअप पे एक मैसेज किया था, चार लड़के एक कमरे में एक मोबाइल से पढ़ रहे थे। ये होती है गरीबी को हराने का तरीका। समझ आ गया कि नहीं आ गया? एक लड़के से, एक लड़के का कितना पड़ा होगा? सौ रुपया, सौ सवा सौ में एक लड़के का हो गया होगा, पूरा पढ़ रहा है मस्ती से। चलिए बताइए फॉर्मूला बोलिए तो, F C by five, C by five बराबर एफ माइनस बत्तीस बटा नौ, सी बाई फाइव बराबर एफ माइनस बत्तीस बटा नौ बराबर के माइनस दो सौ तिहत्तर बटा पाँच। ये नहीं हो याद रखेंगे, आपको तो कोई मतलब नहीं पूछता है। सोचा देखिए सेल्सियस को कॉमन आदमी यूज करते हैं, हम लोग यूज करते हैं, फॉरेनहाइट को डॉक्टर लोग यूज करते हैं, केल्विन को वैज्ञानिक लोग लोग यूज करते हैं, और रोमर को बकलोल लोग यूज करते हैं। इसलिए रोमर का कोई मतलब नहीं है, रोमर फॉर बकलोल। सी बाई फाइव बराबर एफ माइनस बत्तीस बटा नौ बराबर के माइनस दो सौ तिहत्तर बटा पाँच बराबर R by four, R by four. हम लोग का इंटरनेट बहुत अधिक लग जाता है, बस बाबू इतना दिन वेट कर लिए, एक दो दिन और वेट कीजिए।
हो गया? किसी को कोई दिक्कत? आप में से कुछ कुछ बहुत, आप में से कुछ कुछ ऐसा लड़का है जो एकदम रोमर जो है ना, रोमर, उसी का पटीदार है। रोमर से वो मिलता जुलता है। पूछता है सब, सर मेरे कमेंट का जवाब नहीं देते। अरे भाई जी, हम कैसे जवाब दे सकते हैं? कमेंट का जवाब देंगे तो एक दिन अलग से क्लास लेना पड़ेगा कि आज कमेंट का रिप्लाई करेंगे। इस पर आप सवाल बना सकते हैं। कितने लोग इस पर सवाल बना सकते हैं? चलिए। कहेगा कि वह कौन सा ऐसा टेम्परेचर है जिसमें सेल्सियस और फॉरेनहाइट दोनों बराबर हो जाते हैं माइनस चालीस डिग्री पर। सेल्सियस और फॉरेनहाइट बराबर हो जाते हैं। तो कुछ कुछ चीजें याद रखिएगा, सेल्सियस और फॉरेनहाइट दोनों बराबर हो जाते हैं माइनस चालीस डिग्री पर। ब्लड बैंक में ब्लड जमा रहता है चालीस डिग्री फॉरेनहाइट पर। ब्लड बैंक पे ब्लड जमा रहता है चालीस डिग्री फॉरेनहाइट पर, चालीस डिग्री फॉरेनहाइट पर, फॉरेनहाइट पर। किसी को कोई दिक्कत नहीं है। अब इसमें यह दे देता है, जैसे हम कहते हैं आपको कि आप 40 डिग्री सेल्सियस को फॉरेनहाइट में बदलिए, 40 डिग्री को किसमें बदलिए, फॉरेनहाइट में बदलिए। माइनस चालीस को ही हम कहते हैं फॉरेनहाइट में बदल के दिखाइए और साबित कीजिए कि दोनों क्या है, बराबर है। तो एक काम करते हैं, हम फॉर्मूला लिखते हैं C by five is equal to F minus बत्तीस बटा नौ। चलिए कितना को कह रहा है, माइनस चालीस को बदलने के लिए कह रहा है, सेल्सियस को फॉरेनहाइट में बदलना है, चालीस माइनस चालीस, तो यहाँ लिख देते हैं माइनस चालीस बटा पाँच। फॉरेनहाइट में लाना है तो ये एफ ऐसे ही रहेगा, बत्तीस बटा नौ, कितनी बार में आठ, नाइन एट जा सेवेंटी टू आ जाएगा, minus seventy two, nine eight जा सेवेंटी टू ना होता है जी। इधर कितना बच गया, एफ माइनस बत्तीस, ये माइनस है इधर भेजेंगे तो प्लस हो जाएगा, तो माइनस बहत्तर और प्लस बत्तीस बराबर एफ, एफ की वैल्यू कितनी आ गई, माइनस चालीस डिग्री। तो देखिए माइनस चालीस डिग्री सेल्सियस कहिए या माइनस चालीस डिग्री फॉरेनहाइट कीजिए, दोनों बराबर आते हैं, दोनों क्या आ जाते हैं, बराबर आते हैं। प्रूफ हो गया, प्रूफ हो गया। हाँ बाबू वीडियो क्वालिटी कम कर देंगे, वीडियो क्वालिटी भी क्या कर देंगे, ठीक कर देंगे। अब आप अपने हिसाब से सेट कर सकते हैं वीडियो क्वालिटी। ये जो वीक आ रहा है ना मंडे वाला से, उस वीक में हम कोशिश करेंगे मंडे या ट्यूसडे तक आप लोग को वो सिस्टम प्रोवाइड कर दें। डाउनलोड ऑप्शन भी रहेंगे आपको, आप डाउनलोड करके मान लीजिए कहीं मॉल में गए या कहीं गए, डाउनलोड करके रख लीजिए, देख लीजिए, बट डाउनलोड करके बाहर नहीं आएगा, उसी में चलेगा। जैसे यूट्यूब कैसे होता है, डाउनलोड कर लेते हैं तो फिर बाहर नहीं जाता, उसी में रहता है। किसी को कोई दिक्कत नहीं? हाँ भैया करंट अफेयर हो जाएगा, इसमें किसी को कोई दिक्कत नहीं। अब आपसे कोई चीजें पूछेगा तो आप इजीली निकाल सकते हैं, लेकिन ये इजीली पूछता नहीं है एग्जाम में। जैसे हम आपसे कहेंगे कि 100 डिग्री सेल्सियस को आप फॉरेनहाइट में बदलिए, तो वो कभी-कभी घुमा के पूछेगा, कहेगा 100 डिग्री को फॉरेनहाइट में बदलिए, तो कहता है ना ना ये तो बदलिए देगा। एक से हम कुछ और पूछते हैं, तो कहेगा कि जल के क्वथनांक को, यानी पानी के बॉइलिंग पॉइंट को आप फॉरेनहाइट में बदलिए, तो आपको फॉर्मूला याद रहेगा। अगर कहीं जल का क्वथनांक समझ में नहीं आया तब तो गए काम से। तो जल का क्वथनांक, बॉइलिंग पॉइंट क्वाथनांक। आपको पता है जल का क्वथनांक जो होता है सौ डिग्री सेल्सियस होता है। अब इसको कन्वर्ट करना है फॉरेन हाइट में तो हमको सबसे पहले फॉर्मूला लिखना है C by five is equal to F minus बत्तीस बटा नौ। हमको बस इन्हीं दोनों का काम था इसलिए इधर लिया इसका काम रहता तो के माइनस दो सौ तिहत्तर बटा इसमें भी लिखते पाँच बराबर आर बाई फोर लिखते लेकिन इन सबसे ज़रूरत ही नहीं है तो क्या लिए रखेंगे। चलिए, जल का क्वथनांक दिया है सेल्सियस में तो सेल्सियस की जगह पे क्या लिखेंगे? Hundred upon five F minus बत्तीस बटा नौ, ये हो गया। इसको काटेंगे तो कितनी बार में कटेगा? बीस बार में। नाइन एट जा सेवेंटी टू, एक सौ अस्सी। ना ना नौ दुनी अठारह, एक सौ अस्सी। यही ना हो गया। ये माइनस में इधर जाएगा तो प्लस में हो जाएगा। तो इसमें बत्तीस जोड़िएगा तो कितना हो जाएगा? कितना हो जाएगा? दो सौ बारह। अरे बत्तीस जोड़िएगा तो कितना होगा? दो सौ बारह हो जाएगा। कितना हो जाएगा? दो सौ बारह। कितना? दो सौ बारह। नहीं आया दो सौ बारह। हम्म दो सौ बारह फॉरेनहाइट। अब कितने लोगों ने ध्यान दिया था कि ये सेल्सियस वाले पर मैक्सिमम वैल्यू थी, हाई वैल्यू थी, तो ये फॉरेन हाइट वाले पे भी हाई वैल्यू है, नहीं है? फॉरेन हाइट पे भी तो यही भाई हाई वैल्यू रहता है, दो सौ बारह। एक इस टाइप का क्वेश्चन देता है। इसके अलावा एक क्वेश्चन देता है, गुना में दे देता है, किस तापमान पर सेल्सियस से दस गुना फॉरेन हाइट हो जाएगा। हम आपको एक क्वेश्चन दे देते हैं, बोल देते हैं, एक क्वेश्चन आपके मटेरियल से बोल देते हैं। कर रहा है कि किस तापमान पर सेल्सियस फॉरेन हाइट का दोगुना हो जाता है। यानी जो सेल्सियस है ना, ये फॉरेन हाइट का बराबर नहीं होता है। सेल्सियस जो है वो फॉरेन हाइट के बराबर नहीं होता है, फॉरेन हाइट के दोगुना के बराबर हो जाता है। ध्यान से समझिएगा, क्वेश्चन कर रहा है किस तापमान पर सेल्सियस फॉरेन हाइट का दोगुना हो जाता है। तो हम कैसे लिखेंगे भैया? तो सेल्सियस फॉरेन हाइट बराबर नहीं है, ये सेल्सियस इस फॉरेन हाइट के दोगुना के बराबर है। तो आप बताइए वैल्यू किसकी दे रखी है? वैल्यू तो दे रखी है सेल्सियस की, क्योंकि कह रहा है ये सेल्सियस फॉरेन हाइट का दो गुना हो जाता है। तो चलिए फॉर्मूला पर रख देते हैं, सी बाई फाइव बराबर एफ माइनस बत्तीस बटा नौ। सेल्सियस की वैल्यू क्या रखा है कि फॉरेन हाइट का दो गुना, तो यहाँ हम क्या लिख सकते हैं? टू एफ। यहाँ से क्या लिख सकते हैं? टू एफ। तो ये two F by five is equal to नौ, नौ दुनी अठारह एफ, नौ दुनी अठारह एफ बराबर, इसमें देखेंगे फाइव एफ, पांच में तो इन दोनों का गुणा होगा ना, इस पांच में इन दोनों का, तो पांच में एफ का गुणा करेंगे तो फाइव एफ माइनस, फिर पांच में इसका गुणा करेंगे तो बत्तीस पचे, तो पांच दूनी दस, पांच तीन पंद्रह एक सोलह, बत्तीस पचे एक सौ साठ। अब एक काम किया जाए, इस माइनस फाइव एफ को इधर लाया जाए तो ये माइनस हो जाएगा, कितना हो जाएगा माइनस आठ में से पांच गया तेरह, तेरह ही ना बचेगा जी, तेरह F is equal to minus एक सौ साठ, F is equal to x minus एक सौ साठ बटा तेरह, कितना आंसर आएगा निकाल लीजिए ना, एक सौ साठ बटा तेरह माइनस एक सौ साठ, तमाल पाल जी करेंगे एक सौ साठ बटा तेरह, गलती हो जाएगा भैया एग्जाम में, ऑप्शन में भी रहेगा एक सौ साठ बटा तेरह, माइनस प्लस का ध्यान दीजिएगा, पूरे उलट जाएगा।
किसी को कोई दिक्कत है? लड़का से गलती कहाँ होगा? जब वहाँ ये नहीं बैठा पाएगा। जैसे कहेगा कि फॉरेन हाइट का तीन गुना फॉरेन हाइट का तीन गुना सेल्सियस है। जैसे कह देगा सेल्सियस, कहेगा कि फॉरेन सेल्सियस का एक तिहाई फॉरेन हाइट है। सेल्सियस जो है फॉरेन हाइट के एक तिहाई है तो पहले बराबर करिएगा। सेल्सियस जो है फॉरेन हाइट के बराबर है। अब क्वेश्चन पढ़िएगा कि सेल्सियस फॉरेन हाइट का एक तिहाई है तो इनमें से तीन से भाग दे दीजिएगा। ठीक है? यहीं पे गलती हो जाएगा तो आंसर गलत हो जाएगा। निकाल सकते हैं? हाँ आंसर निकाल लीजिएगा, साढ़े बारह आ रहा है। अरे वही माइनस ट्वेल्व पॉइंट थ्री आएगा। जो आएगा वहाँ लगा देंगे। ये कैलकुलेशन तो आ जाएगा। इसमें एक टाइप का और क्वेश्चन पूछता है। कहेगा कि एगो अच्छा टेम्परेचर है, वो इतना नापा है, और खराब का इतना नापा है तो बताइए खराब का कितना गलती किया इस टाइप का एक क्वेश्चन पूछता है, उसको भी सॉल्व करा देते हैं आपको। क्वेश्चन कर रहा है, एक शुद्ध थर्मामीटर, देखो भैया, जो शुद्ध थर्मामीटर है, यानी अच्छा है, प्योर थर्मामीटर है, उसने किसी वस्तु का तापमान 30 डिग्री सेल्सियस मापा है तो 30 डिग्री सेल्सियस मापा है, जबकि एक ठो खराब थर्मामीटर है, उसे कहा गया अशुद्ध थर्मामीटर, यह अशुद्ध थर्मामीटर जो है वो एक वस्तु का तापमान को सतासी डिग्री सेल्सियस नापा है। कितने डिग्री नापा? सतासी डिग्री फॉरेनहाइट में नापा। सतासी डिग्री फॉरेन हाइट में नापा है। कह रहा है कि बताइए इसने कितनी गलती की थी, कितनी त्रुटि की थी, कितनी गलती की थी, ये निकालना है, ये नहीं निकालना है, निकालिए। देखो भाई अब दिमाग लगाओ, जिन लोगों से नहीं निकला वो दिमाग लगाइए। अब ये सतासी नापा है जबकि पता है ससुरा गलत नापा है, ये सतासी नापा है जबकि पता है कि गलत नापा है, और ये तीस नापा है जबकि पता है कि अच्छा नापा है। एक काम करते हैं कि इस सेल्सियसवा को हम फॉरेनहाइट में बदल लेते हैं और तब इससे उसको तुलना करा लेंगे कि कैसे आया है। नहीं, ये सही नपबे किया है तो इसको फॉरेनहाइट में कर देंगे और ऊ वैल्यूआ को ई वैल्यूआ से मिलाएँगे कि ज्यादा नपले है कि कम नपले है। Do you understand what I am saying? चलिए, तो सी बाई फाइव बराबर होता है एफ माइनस बत्तीस बटा नौ। तो हम इस तीस डिग्री को पहले फॉरेनहाइट में बदलेंगे, तो तीस डिग्री को फॉरेनहाइट में बदला जाए तीस बटा पाँच, इसे काटेंगे छह बार में कटेगा, छह नवा कितना होता है चौवन, इधर लाइए इसको फॉरेन हाइट को, ये प्लस हो जाएगा, इधर आएगा तो छियासी आना चाहिए। आना चाहिए कितना? छियासी फॉरेन हाइट नपले कितना आई ससुरा? सतासी। त्रुटि बताइए। नापा था ससुरा सतासी, ये गड़बड़ वाला, जबकि सही वाला बता रहा था तीस डिग्री सेल्सियस, इसे जब हमने फॉरेन हाइट में निकाला तो ये आया छियासी तो यहाँ लिखेंगे छियासी। त्रुटि था एक डिग्री फॉरेन हाइट में। त्रुटि सेल्सियस में नहीं थी, एक डिग्री की त्रुटि थी और वो भी फॉरेन हाइट में थी। किसमें थी भैया? फॉरेन हाइट में थी। किसी को कोई दिक्कत नहीं? यार डरना नहीं लोग एग्ज़ाम में बताते हैं आपको। डॉक्टर, मास्टर और वकील, इन तीनों का काम है डरा देना। डॉक्टर, मास्टर, वकील, इनकी कमाई तभी होगी जब आप डरेंगे। जाएँगे ना, किडनी में दर्द होगा, थोड़ा सा पथरी है, दवा से गल जाएगा, और किडनी सड़ गया है, ले जा हाँ हमसे नहीं हो पाएगा। देखिए पंद्रह दिन है, ऑपरेशन करा लिए, डॉक्टर साहब दो लाख लीजिए, ऑपरेशन कर दिया, ससुरा कहीं के लिए। वकील कहेगा बे मर्डर हो जाएगा, मास्टर कहेगा तो फेल हो जाएगा। आगे बढ़े, इतना किसी को कोई दिक्कत नहीं है तो बोलिए, ये आराम से निकल जाएगा। अब थर्मामीटर के तापमापियों के प्रकार समझ जाते हैं, कितने टाइप के तापमापी होते हैं सब। तापमापी की श्रेणी, types of thermometer, type of thermometer, कितने टाइप के थर्मामीटर होते हैं? तो भैया थर्मामीटर के अगर टाइप देखिएगा तो ये कई टाइप के होते हैं थर्मामीटर। पहला तो एक हो जाता है आपका सॉलिड, लिक्विड, गैस। तो हम लोग ज्यादातर यूज करते हैं लिक्विड का, यानी द्रव का। द्रव बोले तो लिक्विड का, हालाँकि गैस का भी यूज किया जाता है, गैस को हिंदी इंग्लिश गैस भी कहते हैं। उसके बाद हम लोग सॉलिड का भी यूज करते हैं, ठोस का। किसका यूज कर सकते हैं? ठोस का भी यूज कर सकते हैं। द्रव में हम ज्यादातर यूज करते हैं पारा का, लेकिन पारा जो होता है माइनस उनतालीस डिग्री से लेकर एक सौ अट्ठारह तक जाता है। पारा जो होता है वो ज्यादा नहीं जा पाता है। अब एक बात बताइए, तो जम्मू कश्मीर में अगर आप जाइएगा तो जम्मू कश्मीर में ये तो बहुत नीचे चला जाएगा, सॉरी दो सौ संतावन जाएगा जी, दो सौ संतावन, दो सौ अंठावन मान के चलिए यहाँ पे। तो एक इधर हाई से दिक्कत नहीं है। जम्मू कश्मीर में तो माइनस पैंतालीस हो जाता है, सियाचिन में माइनस पचपन हो जाता है, तो पारा तो जम जाएगा। जम्मू कश्मीर वगैरह में पारा क्या हो जाएगा? जम जाएगा। तो इसके लिए हम लोग इसमें मिला देते हैं अल्कोहल। क्या मिला देते हैं? अल्कोहल। अल्कोहल अल्कोहल जब इसमें मिला दिया जाता है तो अल्कोहल के मिला देने से पारा जमता ही नहीं है, और जब पारा नहीं जमता है तो इसकी मदद से आप माइनस एक सौ पंद्रह डिग्री टेम्परेचर को भी माप सकते हैं। तो जब आप अल्कोहल मिला देते हैं तो ये माइनस एक सौ पंद्रह डिग्री आप जा सकते हैं और इससे लेकर 78 तक जा सकते हैं। तो आपसे ये नहीं पूछेगा, बल्कि पारा से दो क्वेश्चन पूछता है कि बर्फीले प्रदेश में या ठंड के दिन में थर्मामीटर में पारा में क्या मिला दिया जाता है? तो पारा के अंदर अल्कोहल मिला दिया जाता है या पारा निकाल के कंप्लीट अल्कोहल उसमें डाल दिया जाता है।
दूसरा क्वेश्चन पूछेगा कि थर्मामीटर में पारे का ही प्रयोग क्यों किया जाता है? तो इसका ऑप्शन सी दीजिएगा, क्योंकि ऑप्शन ए पे लिखा रहता है कि यह अपने दीवारों पे नहीं चिपकता है। यह कोई रीजन नहीं है कि दीवारों पे नहीं चिपकता है, बल्कि रीजन ये है कि यह तापमान पाने से ऊंचाई की ओर बढ़ने लगता है, जिससे हमें यह पता चलता है कि नहीं तापमान है इसीलिए ये बढ़ रहा है। तो पारा में समझ में आ गया, ठंड के दिन में हम पारा का प्रयोग नहीं करते हैं, अल्कोहल का प्रयोग किया जाता है। किसका प्रयोग किया जाता है? अल्कोहल का। किसी को कोई दिक्कत नहीं? बायोलॉजी का क्लास नहीं होगा अभी, इसके बाद इसे खत्म करेंगे, फिर आगे कल हीट खत्म हो जाएगा। आज इतना, कल संडे है, कल हीट खत्म हो जाएगा। कल भी आपका क्लास छः बजे से चलेगा। कल क्लास कितने बजे से चलेगा? छः बजे। अभी जितना है अभी पढ़ाएँगे इतना। गैस थर्मामीटर में प्रयोग करते हैं। देखिए गैस थर्मामीटर का प्रयोग ज़्यादातर बहुत ही कम तापमान को नापने के लिए हम लोग गैस टाइप थर्मामीटर का प्रयोग करते हैं। इसमें हाइड्रोजन, नाइट्रोजन और हीलियम का प्रयोग किया जाता है। हाइड्रोजन, नाइट्रोजन और हीलियम, हाइड्रोजन, नाइट्रोजन और हीलियम का प्रयोग किया जाता है गैस थर्मामीटर में। ये क्या करते हैं, बहुत ही ठंडे तापमान को नापने के प्रयोग में लाए जाते हैं। कौन से थर्मामीटर भैया? Gas thermometer. Alcohol, हाँ भैया अल्कोहल जल्दी जमता नहीं है। गैस थर्मामीटर में ना एक चीज याद रखिएगा, गैसों के नाम याद रखिएगा। हाइड्रोजन, हीलियम एक ही खानदान के हैं, उसके बाद नाइट्रोजन, हाइड्रोजन, हीलियम और नाइट्रोजन। ये क्या करेंगे आप लोग गैस में याद रखेंगे, गैसों की कैटेगरी पूछ देता है कौन कौन सी गैस का प्रयोग किया जाता है। समझ में आ गया। अब एक चीज में आपको कंफ्यूजन होगा कि सर इसका रेंज भी याद रखना पड़ेगा। बाबू अगर आपको एग्जाम में फेल होके आना है तो रेंज याद रखिएगा, अदरवाइज में रेंज नहीं पूछता है। रेंज पूछेगा भी तो मरकरी का याद बस रख लीजिएगा, माइनस थर्टी नाइन। और ये याद रखिएगा कि मरकरी का प्रयोग इसलिए नहीं करते हैं क्योंकि वो दीवार से नहीं चिपकता है, बल्कि इसलिए करते हैं कि तापमान पाने से वो ऊपर उठता है। ठंड के दिन में इसे जमने से बचाने के लिए हम लोग किसका प्रयोग करते हैं, हम लोग अल्कोहल उसमें मिला दिया जाता है। लिक्विड थर्मामीटर समझ में आ गया आपको, लिक्विड का प्रयोग लिक्विड में करते हैं, गैस थर्मामीटर में गैस का। अब इसके बाद आता है आपका सॉलिड थर्मामीटर। सॉलिड थर्मामीटर उसे कहते हैं जिसमें हमने किसी भी प्रकार का लिक्विड या गैस का प्रयोग नहीं किया जाता है, उसे हम लोग सॉलिड थर्मामीटर के नाम से जानते हैं। इसमें आता है प्लेटिनम आ सकता है, इसमें प्लेटिनम आते हैं सब। उसके बाद सीबेक प्रभाव पे तापयुग्म आते हैं सब, पायरोमीटर आते हैं सब। किसमें आते हैं सब पायरोमीटर वगैरह, ये सॉलिड थर्मामीटर में आएँगे। प्लेटिनम, प्लेटिनम थर्मामीटर आता है और दूसरा आता है पायरोमीटर। सीबेक वाला नहीं याद रखेंगे, सीबेक वाला पूछता नहीं, सीबेक वाला इंटर के एग्जाम में पूछता है, आप लोग से नहीं पूछेगा। पहला क्या हो गया भैया, प्लेटिनम, प्लेटिनम, और दूसरा आता है पायरोमीटर। इसे हिंदी में कहते हैं उत्ताप मापी, पायरोमीटर। देखिए ये दोनों बड़ी खतरनाक टेम्परेचर है सर, ये छोटे मोटे के लिए बने नहीं है सर। माइनस दो सौ से लेके ये बारह सौ डिग्री सेल्सियस नापता है।
आप सोचिए कि माइनस में भी नाप रहा है तो ससुरा शुरू कर रहा है माइनस दो सौ से। शुरू कहाँ से कर रहा है? माइनस दो सौ से। कहाँ तक जा रहा है? माइनस बारह सौ डिग्री सेल्सियस। कहाँ से? माइनस बारह सौ डिग्री सेल्सियस में। अब इसके बाद नंबर आता है सबसे खतरनाक थर्मामीटर का, जिसका नाम है उत्तापमापी या पायरोमीटर। इस असुरे की सबसे बड़ी खराबी क्या है कि ये जो है नापता ही कम नहीं है, ये जब भी नापेगा तो एकदम भयानक नापेगा, ज़्यादा मात्रा का ही इसे नापा जा सकता है। जैसे ये शुरू होता है 800 डिग्री सेल्सियस और जाता है इनफाइनाइट तक, इसकी कोई सीमा नहीं है पायरोमीटर को। हिंदी में याद कहते हैं उत्तापमापी। तो इसमें आप याद रखिएगा प्लेटिनम वाला 1200 नाप सकता है और सूर्य का तापमान जो नापते हैं वो पायरोमीटर से नापते हैं। पायरोमीटर की खासियत क्या होती है, ये टेम्परेचर नहीं नापता है, लेंथ आपके बता देता है कि टेम्परेचर कितना है, इसलिए इसमें वस्तु को सटाने की जरूरत ही नहीं है, दूर से दिखाइएगा देख के पता कर लेगा। ये एक तरह का थर्मल कैमरा आप समझ सकते हैं। तो सबसे ज्यादा अति उच्च ताप नापने के लिए किसका प्रयोग किया जाता है? नहीं, आज बायोलॉजी का क्लास नहीं हुआ था। आगे बढ़े, किसी को कोई दिक्कत? तो ये पायरोमीटर क्या बताइए, पायरोमीटर से किसी का बुखार नापेंगे? नहीं, मिनिमम नापता है यार अस्सी आठ सौ डिग्री सेल्सियस पायरोमीटर। इसे सूर्य का तापमान नापा जाता है। सूर्य का तापमान किसे नापा जाता है? पायरोमीटर से। सूर्य का तापमान मापने के लिए किसका प्रयोग किया जाता है? पायरोमीटर या उत्तापमापी का। प्लेटिनम तापमापी ये माइनस दो सौ से लेकर बारह सौ डिग्री सेल्सियस नापता है। समझ में आ रहा है आपको लोगों को? थर्मामीटर की कई कैटेगरी, सॉलिड, लिक्विड, गैस। अच्छा तर होता है हम लोग के कॉमर्शियल यूज के लिए सॉलिड लिक्विड थर्मामीटर। आप में से कितने लोग ये बता सकते हैं कि कोरोना की जो वैक्सीन है वो माइनस साठ डिग्री सेल्सियस पे रखी गई है, इसे कौन सा थर्मामीटर ने नापा है? कोरोना की वैक्सीन जो फाइजर कंपनी ने बनाया है उसे माइनस साठ डिग्री सेल्सियस पे रखा गया है, ये इसे कौन सी कंपनी ने बनाया है? फाइजर की वैक्सीन किस कंपनी ने बनाया है? सॉरी, कंपनी नहीं करा, किस अल्कोहल में रखा गया है? जरा बताइए दिए तब तो। लिक्विड वाले में रखा गया होगा, और कौन से टाइप में? अल्कोहल वाले में। अल्कोहल वाले से नापा गया। अल्कोहल माइनस आठ तो अल्कोहल नाप ही देता है। पायरोमीटर से नाप रहा है, देखो उसको बकलोलवा को। पायरोमीटर छोटा मोटा टेम्परेचर नहीं नापता यार, अल्कोहल, अल्कोहल लिक्विड में अल्कोहल, प्लेटिनम नहीं, लिक्विड वाला अल्कोहल, लिक्विड वाला अल्कोहल, लिक्विड वाला अल्कोहल, लिक्विड वाला अल्कोहल।
प्लेटिनम क्यों नहीं होगा? भैया प्लेटिनम जो होता है वो माइनस दो सौ से नापता है और बीच वाले टेम्परेचर को अच्छा नहीं नापता है, लेकिन ये महँगा पड़ता है तो इसे भी नाप सकते हैं, लेकिन ये काफी महँगा आएगा। जब हमको माइनस साठ पे ही नापना है तो ये माइनस एक सौ पंद्रह नाप सकता है, तो इसी को नहीं लगाएँगे, छोटा होता है और ये बहुत बड़ा होता है। तो इसमें किसका प्रयोग किया जाएगा? अल्कोहल का। किसका? अल्कोहल का। सूर्य का तापमान नापने के लिए उत्तापमापी या पायरोमीटर का। सूर्य का तापमान नापने के लिए उत्तापमापी या पायरोमीटर का, उत्तापमापी या पायरोमीटर का प्रयोग किया जाता है। आगे अब देखिए, अब हम लोग मानव जो हैं, मानव, इसके लिए कुछ अलग अलग टेम्परेचर होते हैं सर। आप ध्यान से रखिएगा, मानव यानी ह्यूमन के लिए, मानव बोले तो ह्यूमन, इसके लिए तीन चीज चाहिए होता है रहने के लिए, सर्वाइव करने के लिए। सबसे पहला चीज होता है तापमान। क्या चीज होती है? तापमान। कितना टेम्परेचर रहना चाहिए, गर्म ज्यादा नहीं, ठंडा नहीं, ये नहीं। उसके बाद जो होता है आपका नमी, क्या चीज होती है? नमी। उसके बाद होती है वायु गति। वायु गति, जैसे आदमी को टेम्परेचर पसंद नहीं है, ना ज़्यादा टेम्परेचर पसंद है, ना कम टेम्परेचर पसंद है। मानव का जो नॉर्मल टेम्परेचर ह्यूमन को पसंद है वो हमको उससे ज़्यादा नहीं रहना चाहिए। तो नॉर्मल टेम्परेचर को हम लोग ह्यूमन के लिए हम लोग तापमान लेते हैं बीस पच्चीस डिग्री सेल्सियस। कितने डिग्री? पच्चीस डिग्री सेल्सियस। नमी लेते हैं हवा में साठ परसेंट नमी रहनी चाहिए, हवा में साठ प्रतिशत। और हवा की गति दो मीटर प्रति मिनट होनी चाहिए, दो मीटर प्रति मिनट होनी चाहिए। ये किसकी गति होनी चाहिए? हवा की। तो आदमी को बहुत ही रिलैक्स फील होगा, आदमी को बहुत ही रिलैक्स फील होगा। कैसे? क्योंकि टेम्परेचर अगर 25 डिग्री है लेकिन हवा में नमी ही नहीं है, एकदम सूखी हवा है। नमी मतलब समझते हैं पानी, आर्द्रता, तो उसमें 60 परसेंट आर्द्रता रहनी, हंड्रेड परसेंट कर देंगे आर्द्रता तो सोचो पा, पानी बरसने लग जाएगा वहां पर। तो ये आदमी के लिए। आज रात में क्लास नहीं होगा जी, कल से होगा। नॉर्मल नॉर्मल टेम्परेचर 20 डिग्री होगा, वो एनटीपी केमिस्ट्री में पढ़ाएँगे, एसटीपी, एसटीपी, एनटीपी और RTP, RP, RT, room temperature, normal temperature, standard temperature. तो हमको भैया अगर बताइए टेम्परेचर कितना रहेगा तो हम लोग नॉर्मल रहेंगे, ना गर्मी लगेगा ना ठंडी लगेगा। तो 25 डिग्री सेल्सियस पे ना गर्मी लगता है ना ठंडी लगता है, लेकिन हवा में कुछ नमी रह जाती तो मजा आ जाता, वो नमी भी रहना चाहिए। उसके बाद हवा तेज नहीं चलनी चाहिए, हवा धीमी गति से चले। आंधी में मजा आता है क्या किसी को? धीरे धीरे हवा बहता है, देहात में बोलते हैं लाहे लाहे तो मजा आता है। तो इसके लिए काम करता है पंखा। फैन जो होता है हम लोग का, फैन क्या चीज? फैन, पंखा। ये फैन जो है ये क्या काम करता है? ये केवल और केवल टेम्परेचर को बराबर रखता है। टेम्परेचर को क्या करता है? 25 कर देता है, पंखा चला देते हैं तो ठीक है। लेकिन फिर भी मजा नहीं आता है। हमें हवा में पानी भी चाहिए, हमें हवा में पानी भी चाहिए। तो हम पानी लाने के लिए तब किसका यूज कर देते हैं? ये दोनों अगर चाहिए हमें, ये दोनों, अभी तो केवल क्या चाहिए? पंखा। अगर हमें ये दोनों चाहिए तो क्या किसका प्रयोग करेंगे? हम लोग कूलर का प्रयोग करते हैं।
कूलर का प्रयोग करेंगे। कूलर में पानी डालेंगे तो कूलर के आगे रहता है पंखा और उसके पीछे की जाली भीगी हुई है तो नमी भी फेंक देता है। तो ये दोनों काम कौन कर देता है? कूलर। जबकि अगर आपको ये तीनों काम चाहिए तो ये तीनों काम करेगा एयर कंडीशन एसी। ये हवाओं के स्पीड को भी मैनेज कर देता है। कूलर धर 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 हवा फेंकता है, पंखा स्पीड मैनेज नहीं कर पाता है, जबकि एसी तीनों यूज़ कर लेता है। तो आपको चाहिए था तीन चीज, केवल टेम्परेचर मैनेज किया, पंखा ठुकुर ठुकुर करिए, टेम्परेचर के साथ साथ चेहरा पे थोड़ा नमी भी लाया कूलर, और झकाझक एकदम ठंडा करके रख दिया एसी। समझ में आ गया कि नहीं? एसी। तो कितने लोग के घर में एसी है? हो गया? दो मीटर प्रति सेकंड नहीं, प्रति मिनट है भाई, प्रति सेकंड बहुत ज्यादा हो जाएगा, इतना तेज हवा चलेगी ऐसे आंधी लगने लगेगा। एसी में कभी देखें, ये देखिए ये दो मीटर प्रति सेकंड है, ऐसे हवा चलेगी एसी में। दो मीटर का समझ रहे हैं, ये बोर्ड मेरा दो मीटर का, यहाँ ये देखिए ये दो मीटर का मेरा हाथ है, ऐसे हवा चलने लगेगी एसी में। देखिए एक सेकंड यही होता है, एक हजार एक, इतना तेज हवा चलेगा एसी में तो कागज उधियाने लगेगा। एसी में कभी कागज उधियाता है नहीं, आराम से एसी में आराम से ऐसे एयर फ्लो करता है, आराम आराम से। What is AC sir? Air condition, air condition AC. यार हमारे कोचिंग में एसी है, लाइब्रेरी में है, कोचिंग क्लास में नहीं है, लाइब्रेरी में है। और लेकिन हम तो अपने लिए पंखा भी नहीं लगाते। आपको अगर यकीन नहीं होगा ना तो आप मेरे यूट्यूब चैनल पे जाइएगा और उस वीडियो को देखिएगा जो हम गर्मी के दिन में अपलोड किए हैं, जुलाई अगस्त सितंबर, जब गर्मी के दिन में होगा, पूरा पसीना से हम भीगे रहते होंगे। <laughs> आगे देखते हैं, ये तीनों चीजें समझ में आ गया। एसी के क्षम नो एसी, गांव में रहते हैं, कोई बात नहीं, गांव वाले ही चाहिए। आपके पास टेबल फैन है वही अच्छा भैया, हमारे पास भी वही फैन है, देख लो, ये है मेरे पास फैन, इसी को हम चलाते हैं। समझ आया? एसी बताए थे ना आगे क्या करना है। एसी में बस क्या करना है, फ्रीऑन गैस लगा देना है, आगे एक पाइप लगा देना है, खूब ज्यादा किसी भी पंखे के आगे खूब सारा पाइप लगा दीजिए और उस पाइप के अंदर फ्रीऑन गैस भर दीजिए। फ्रीऑन गैस निकल नहीं पाएगा, पाइप के अंदर रहेगा तो फ्रीऑन इतना ठंडा रहता है कि उससे टकरा के जो हवाएं आएंगी वो भी ठंडी हो जाती हैं। तो उसी को क्या कहते हैं, एसी। एसी में किस गैस का प्रयोग किया जाता है? फ्रीऑन बाईस। सोचा कैमरा हिल गया। फ्रीऑन गैस का प्रयोग किया जाता है। एसी में किसका प्रयोग किया जाता है? फ्रीऑन बाईस। फ्रीऑन बाईस का प्रयोग किया जाता है, फ्रीऑन बाईस का प्रयोग किया जाता है। जबकि कोल्ड स्टोर में, जिसमें आलू प्याज रहता है, कोल्ड स्टोर में अमोनिया का प्रयोग किया जाता है। अमोनिया, कोल्ड स्टोर में अमोनिया का प्रयोग किया जाता है। और एसी में फ्रीऑन बाईस का प्रयोग किया जाता है, जिसे हम बाईस नंबर गैस के नाम से जानते हैं। एसी में फ्रीऑन गैस का प्रयोग किया जाता है। मेरे घर में बेना है सब भैया, सबके घर में। अच्छी बात है भैया, बेना वो हाथ से झोलाने वाला, गांव में वही रहता है। गांव की जिंदगी बहुत अच्छी होती है। आगे बढ़ जाए, एसी वगैरह चीज तो कंप्लीट समझ में आ गया होगा आप लोग को। सूर्य का तापमान किससे नापते हैं? एसी की क्षमता को किसमें नापते हैं? टन में। एसी की क्षमता को किसमें नापते हैं? टन में।
एसी की क्षमता को किसमें नापेंगे? टन में। एक टन बराबर 1600 वाट होता है। एक टन बराबर 1600 वाट। एक टन कितने के बराबर होता है? 1600 वाट के बराबर होता है। यानी 100 वाट का एसी के बारे में आपको और कुछ जानकारी देते कंप्लीट जानकारी एसी के बारे में। देखो भैया, सोच एसी एसी तीन टाइप के, एक पोर्टेबल होता है, एक आपका होता है, मेनली दो ही होता है यार। देखो एक होता है स्प्लिट, हाँ यही वाला मेन यही है। एक स्प्लिटर एसी होता है, एक विंडो एसी होता है। एसी कितने टाइप के होंगे? दो। विंडो एसी मेनली दो टाइप के, विंडो बॉटनी कल होगा, कल आज नहीं। देखो भैया एसी के बारे में समझा देता है। ये एसी जो होता है ना, स्प्लिट एसी होता है। ये जो होता है स्प्लिट होता है, स्प्लिट। स्प्लिट एसी में क्या होता है कि इस, ये होता है विंडो एसी, ये होता है विंडो। स्प्लिट एसी में क्या होता है, ये वाली हवा जो होती है, हवा इधर से पंखा चलता है और हवा को घसीट के लाता है। क्या करता है? घसीट के लाता है पाइप के माध्यम से, और इस पाइप को पीछे से इसमें फेंकता है, और इसके अंदर पाइप लगे हुए हैं फ्रियॉन गैस का, छोटा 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 पूरा पाइप लगा हुआ है इसके अंदर, ठीक है। तो हवा ये बाहर से हवा को बटोरा और बटोरने के बाद इसमें भेज दिया, तो इसमें भेजा तो वो हवा इस जाली से गुजरते गुजरते, पाइप से गुजरते गुजरते ठंडी हो जाती है, और ये नीचे से हवा को इसे फेंक देता है। तो हवा कैसी हो गई भैया? ठंडी हवा। हवा कैसी हो गई? ठंडी हो गई एकदम से हवा। समझ आ गया कि नहीं आ गया? तो ये हवा ठंडी हो जाती है पूरी तरह से, तो इसे कहते हैं स्प्लिट एसी। ये हल्ला नहीं करता है। क्यों नहीं हल्ला करता है? कि ये पंखवा जो होता है छत के बाहर रहता है और ये पाइप से लाया रहता है, ये ये पंखवा घर के बाहर रहता है। जबकि विंडो एसी जो होता है घड़ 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 आवाज करता है, क्योंकि यहीं पे सब कुछ है, यह है, इसके पिछवा वो सारा सिस्टम है, तो घन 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 आवाज करता है। तो दो तरह की, एक सीलिंग एसी होती है, मॉल वगैरह में देखे होंगे ऊपर से लगा रहता है, तो वो एसी रहती है सब। समझ आ गया? देखो कोनो लड़की है स्वाति नाम की, वो पूछ दिए कि बेना मतलब क्या होता है? बेना मतलब हाथ वाला पंखा। उसको कम से कम दो सौ लड़का बिजी है उसको जवाब देने में। स्वाति बेना मतलब पंखा होता है, ये होता है। सोचा घरे चल के जा, चल जाओ बता दे, ले ले जो एगो बेना। अगर वो एड्रेस दे देगी ना तो उसको घर ले जाके दिखा देगा, देखो देखो यही है पंखा, इसे इसे झला जाता है। अरे दादा रे दादा।
सब ओके ओके पीछे पड़ गया सब एकदम। अरे बाप रे बाप मतलब बिना पंखा पंखा नहीं जानती हो, पंखा होता है, ऐसे होता है, वैसे होता है पंखा। लड़कियाँ सब होशियार होती हैं सब। उन सब का नखड़ा है। यार बेना मतलब क्या होता है? ये क्या होता है बेना मतलब? घर जाके देखिएगा तो अपने डोलाई बेना। वो दिखाना चाहती है कि I am so innocent हमको कुछ नहीं पता है। समझ में आ गया कि नहीं आ गया? अब <coughs> आगे समझिए। फ्रिज जो होते हैं, इसके अलावा एक फ्रिज। फ्रिज क्या होता है भैया? फ्रिज भी किसी भी चीज़ को क्या करता है? ठंडा करता है। एसी का सिस्टम समझ में आ गया कि नहीं आ गया? तो जरा फ्रिज भैया ये फ्रिज होते हैं सब हाँ जरा खुलल फ्रिज है ना हाँ ये खुलल है। एड्रेस मत बताना लोग बबनी, घरे पहुँच जाएगा सही से, बहुत खचरा है सब। एसी गर्म हवा भी देता है, एसी गर्म हवा नहीं देता, उसमें हीटर लगा दीजिए तो गर्म हवा देता है। एसी में हीटर भी अंदर ही बिल्ट होता है तो वो गर्म हवा देने लगता है, उसके अंदर बिल्ट होता है। ये देखिए फ्रिज, फ्रिज की क्षमता ना लीटर में नापा जाता है, फ्रिज की क्षमता लीटर में नापा जाता है। फ्रिज में एक चीज याद रखिएगा, ये आइस बनाने वाला क्या होता है, ऊपर दिया जाता है, आइसर, आइस बनाने वाला। इससे क्या होता है कि अगर कोई चीज आपने नीचे रख दिया है, सब्जी वगैरह ऐसे ऐसे, सीबीएसई बोर्ड वाला ये सब खूब रखता है सब। हमारे घर में फ्रिज जानते हैं कब आया? मेरे घर में फ्रिज आया पहली बार 2019 में, शायद 2019 में, अब 20 में इन्वर्टर। <laughs> ये सब का चीज ज्यादा यूज नहीं करना चाहिए, बहुत दिक्कत हो जाता है। और वही फ्रिज हम लोग ने केवल इसलिए लिया कि खाना खराब हो जाता था। पटना में मेरे पास तो अभी तक फ्रिज नहीं है, आज तक पटना में मेरे पास फ्रिज नहीं है। अब घर पे हमारे फ्रिज 2019 में आया था। तो इसमें जब आप रखते हैं तो जो भी गर्म हवाएं रहती हैं, जब ये निकलती हैं तो ये आइस बनाने वाला इसको क्या कर देता है, ठंडा कर देता है। इसलिए इसके नीचे एक ट्रे दिया रहता है और ये ट्रे क्या करता है, उस पानी को फ्रिज के पीछे बाहर से गिरा देता है। इसलिए किसी भी फ्रिज में देखिएगा ना, पीछे पानी गिरने के लिए जगह दिया रहता है। क्यों? क्योंकि जो ये बर्फ जम रहा है, यहाँ से भाप बन रहा है, ये पानी बनेगा तो पनिया उसी में टपक जाएगा, तो इसके नीचे एक ट्रे बनाया रहता है जो पीछे की ओर पानी चला जाता है। फ्रिज में भी फ्रीऑन गैस भरा जाता है। फ्रिज में भी किस कौन सा गैस भरा जाता है, फ्रीऑन गैस। हो गया। अमोनिया का भी यूज कर सकते हैं फ्रिज में, अमोनिया या फ्रीऑन बाहर की ओर दोनों का यूज कर सकते हैं। ये समझ में आ गया। एक क्वेश्चन पूछेगा कि अगर हम फ्रिज का दरवाजा खोल दें, क्या करें, फ्रिज का दरवाजा खोल दें तो रूम का टेम्परेचर ठंडा होगा या गर्म? फ्रिज का दरवाजा खोल दें तो रूम का टेम्परेचर गर्म होगा या एगो लड़का पूछ रहा है कि सर ये सब एग्ज़ाम में नहीं आएगा। अरे घोंचू, ये एग्ज़ाम का पूछा हुआ क्वेश्चन है। तुम मगरमच्छ को सिखाओगे कि तैरा कैसे जाता है? ये एग्ज़ाम का क्वेश्चन है, वो भी एनटीपीसी का, कि अगर किसी फ्रिज का दरवाज़ा खोल दिया जाए तो कमरे का तापमान क्या होगा? टेम्परेचर बढ़ जाएगा। तापमान क्या हो जाएगा? बढ़ जाएगा, क्योंकि इसके अंदर जितनी भी चीज़ें थी उसकी गर्मी को ये बाहर की ओर फेंक देगा। उसकी गर्मी को ये क्या करेगा? बाहर की ओर फेंक देगा। बोल रहा है कि एग्ज़ाम में नहीं आएगा। अरे घोंचू सब। दूसरा क्वेश्चन क्या पूछता है कि अगर किसी बंद कमरे में हम पंखा चला दें तो बताइए क्या होगा? बंद कमरे में यदि पंखा चला दिया जाए तो क्या होगा? सीएफसी गैस का प्रयोग पहले होता था, अब इस पे बैन लग गया है। क्लोरोफ्लोरोकार्बन इस पे अब बैन लग गया है, सीएफसी नहीं यूज़ कर रहे हैं लोग अब लोग। आपको पता है ओजोन गैस के लिए सीएफसी पे बैन लग गया है, इसमें भी टेम्परेचर बढ़ जाएगा। तो अगर कमरा गर्म है, अरे सॉरी, कमरा अगर चारों ओर से बंद है और उसमें पंखा चला देंगे तो टेम्परेचर क्या हो जाएगा? बढ़ जाएगा, गर्म हो जाएगा। उसमें टेम्परेचर बढ़ जाता है, टेम्परेचर क्या हो जाता है? बढ़ जाता है। किसी कोई दिक्कत नहीं है? किसी को कोई दिक्कत नहीं? अब देखिए, परम ताप किसे कहते हैं? परम ताप या इसे कहते हैं absolute, absolute temperature, absolute temperature. परम ताप क्या चीज होता है? परम ताप जब किसी चीज के टेम्परेचर को हम लोग फॉरेनहाइट में न नाप कर, सेल्सियस में न नाप कर, हम केवल और केल्विन, केल्विन में नापें तो उसे क्या कहते हैं? परम ताप। केल्विन में नापा गया ताप। अगर किसी चीज का टेम्परेचर हम केल्विन में नाप दें तो उसी को कहते हैं परम ताप। और कुछ भी नहीं होता है परम ताप। भाई साहब, किसी भी चीज के टेम्परेचर को यदि हम केल्विन में नाप दें तो उसे कहते हैं परम ताप। क्या कहेंगे? परम ताप। जैसे हम कहते हैं कि 20 केल्विन, 20 केल्विन, तो बस इसके पहले क्या लगा देना है? परम लगा देना है। क्या लगा देना है? परम। क्यों? परम का मतलब होता है एब्सोल्यूट, जिसमें कोई डाउट नहीं। तो ये केल्विनवा का यूज तो वैज्ञानिक में ना करता है सब, तो इसको क्या पढ़िएगा? परम 20 केल्विन, परम 20 ताप, सॉरी परम 20 ताप। बस यहाँ केल्विन काट के परम 20 ताप लगा देना है। तो अगर हम कह दें कि 20 केल्विन के आगे हमने क्या लगा दिया है? परम लगा दिया है। कह दे कि 50 केल्विन के आगे परम लगा दीजिए, परम 50 तापमान। अगर वही हम कहते कि जीरो केल्विन बोलिए तो इसमें भी लगा दिए परम, तो इसे क्या कहेंगे? परम शून्य ताप। क्या कहेंगे? परम शून्य ताप। तो परम तापमान या एब्सोल्यूट टेम्परेचर उस टेम्परेचर को कहते हैं जिसमें हम केल्विन में जब किसी चीज को बताते हैं। हम अपने बॉडी के टेम्परेचर को अगर केल्विन में बता देंगे तो उसे हम परम ताप कहेंगे। और परम शून्य ताप, परम शून्य ताप, एब्सोल्यूट जीरो, एब्सोल्यूट ज़ीरो टेम्परेचर किसे कहेंगे भैया? तो ये ज़ीरो केल्विन को कहेंगे। किसे कहेंगे? ज़ीरो केल्विन। अब आपको हम ज़ीरो केल्विन को बताते हैं, आप बताइए इसे इसे केल्विन सेल्सियस में बदलिए। तो सेल्सियस में बदलने का तरीका सी बाई फाइव बराबर एफ़ माइनस दो सौ तिहत्तर बटा, तो एफ़ को तो रखना नहीं है, के माइनस दो सौ तिहत्तर बटा पाँच, के माइनस दो सौ तिहत्तर बटा पाँच, क्योंकि एफ़ में तो बदलना नहीं है। इस पाँच से इस पाँच को काट दीजिए, यहाँ पे क्या है? ज़ीरो, तो ज़ीरो बराबर ज़ीरो केल्विन को, सॉरी यहाँ सी है, केल्विन की जगह क्या दिया? ज़ीरो माइनस दो सौ तिहत्तर, तो ये हो जाएगा माइनस दो सौ तिहत्तर। तो ज़ीरो केल्विन कहिए, सॉरी ओके हो गया ये तो ज़ीरो केल्विन या माइनस दो सौ तिहत्तर, इसे कहा जाता है परम शून्य ताप। ये एक काल्पनिक ताप है, अब तक कोई इस टेम्परेचर तक पहुँचा नहीं है और वैज्ञानिकों का कहना है कि कोई यहाँ पहुँच भी जाता है तो इससे और पीछे नहीं जा सकता है। तो इसे कहते हैं परम शून्य ताप, माइनस दो सौ तिहत्तर डिग्री सेल्सियस। इसे ज़ीरो केल्विन भी कह सकते हैं या माइनस दो सौ तिहत्तर डिग्री सेल्सियस भी कह सकते हैं, दोनों सही है। आगे बढ़े, बफरिंग कर रहा है, हाँ ज़ीरो केल्विन, वेरी गुड। वो हिंदी में कौन लिख दिया यार माइनस, हाँ इसे करके कुछ लिख दिए सब, ये हमको पढ़ा ही नहीं जाता है। पढ़ा जाएगा नहीं पढ़ा जाएगा। परम तापमान हम कहते हैं, कितने लोग निकाल सकते हैं कि हमारी बॉडी का परम ताप क्या होगा? परम शून्य नहीं होगा यार, मर जाएँगे हम लोग यहाँ पे। तो बॉडी का परम ताप निकाल के बताइए, या बॉडी का मत निकालिए, एक काम करिए दशमलव में आ गया। जल का क्वथनांक, यानी जल का क्वथनांक 100 डिग्री सेल्सियस को हम परम ताप में कैसे बताएँगे? 100 डिग्री सेल्सियस को परम ताप में कैसे बताएँगे? बहुत लोग का डेटा खत्म हो गया। अब कितने लोग को, अच्छा बाबू एक बात बताओ, कभी कभी हमको अगर रात में क्लास लेना पड़े, निकाल देंगे ना? हाँ चलिए कोई बात नहीं, बहुत अच्छा, पहले यहाँ निकाल के समझा देते हैं। सी बाई फाइव बराबर के माइनस दो सौ तिहत्तर बटा पाँच, इससे ये कट गया सौ डिग्री सेल्सियस, के माइनस दो सौ तिहत्तर, इधर करेंगे तो प्लस हो जाएगा, के बराबर दो सौ तिहत्तर, तीन सौ तिहत्तर, तीन सौ तिहत्तर हो गया, तीन सौ तिहत्तर पे हो गया। हमको अगर कभी कभी क्लास लेना मन, मन कर गया, मान के चलिए कि रात में नींद नहीं आ रही है, बारह बजे क्लास लेने का मन है रात में, बिना बताए एक घंटा पहले नोटिफिकेशन भेज देंगे तो काम चलेगा। आज तो नोटिफिकेशन सुबह का भेजे थे, हम ही गड़बड़ कर दिए थे, बनाते बनाते टाइम लग गया। चलेगा? चलिए दौड़ेगा तुम, इतना बता, वेरी गुड, अब हम ले लेंगे आराम से क्लास। फिजिक्स समझ में आ रहा है यार, फिजिक्स बहुत ही सिंपल, सबसे मजा जानते हैं किसमें आएगा? लाइट चैप्टर में आएगा, लाइट प्रकाश में, उत्तल दर्पण, प्रतिबिंब यहाँ तो वहां, ये यहाँ वो वहां, इतना मस्त चीज है लाइट ना जिसका कोई हद नहीं, लेकिन आप टेंशन ना लो। विशिष्ट उष्मा, विशिष्ट उष्मा, स्पेसिफिक हीट, उष्माधारिता, थर्मल कैपेसिटी, तीसरा गुप्त उष्मा, गुप्त उष्मा। उसके बाद आता है न्यूटन का शीतलन नियम। शीतलन नियम, ये आ जाते हैं भैया न्यूटन साहब के शीतलन नियम। उसके बाद आ जाता है, क्या चीज़ आ जाता है? न्यूमेरिकल। न्यूमेरिकल न्यूमेरिकल में किस टाइप के न्यूमेरिकल आते हैं भैया? बर्फ़ से पानी, बर्फ़ से पानी बनाने में क्या चाहिए? बर्फ़ से भाप, फिर आता है भाप से भाप से बर्फ़ बनाने में, फिर पानी से भाप, पानी से भाप बनाने में, फिर आता है आपका एक अलग टाइप का न्यूमेरिकल, उसे कहता है जो गर्म पानी को मिला देता है ठंडा पानी से, और कहता है कि बताइए फाइनल जो इसको मिलाएँगे तो मिक्सचर का टेम्परेचर कितना होगा, फाइनल मिक्सचर का टेम्परेचर कितना होगा। ठीक है, किसी को कोई दिक्कत है ना? आगे बढ़ जा। आपको समझ में आ रहा है आप हीट कहाँ तक खत्म कर चुके हैं? ये न्यूटन साहब का शीतलन नियम है, बाकी विशिष्ट ये इसी टाइप का आप सुने होंगे। दस ग्राम बर्फ को पानी बनाने में कितनी ऊर्जा लगेगी, या सौ ग्राम पानी को भाप बनाने में कितनी ऊर्जा लगेगी। बर्फ से जलना कठिन होता है, भाप से जलना, ई जलना, ऊ जलना, इसे पूछ देता है। सौ डिग्री सेल्सियस के पानी को दस डिग्री सेल्सियस के पानी में मिलाएँगे, फिर फाइनल टेम्परेचर कितना होगा, यही से पूछता है। इसको कल खत्म कर देंगे, कल संडे है, कल खत्म कर देंगे। एक्चुअली क्या है कि आज, आज बहुत लड़कों का डाटा खत्म हो रहा होगा, तो फिर लाइव पढ़ने में मजा नहीं आएगा। और हमसे थोड़ी सी भयानक गलती हो गई यार, सैटरडे संडे को ऐड करना था, हमने केवल सैटरडे संडे क्लास को किया, पीछे वाला क्लास भी हट गया। तो आप लोग को शायद प्रीवियस देखने में भी दिक्कत हो रहा होगा, पता नहीं हो रहा है कि नहीं, बट सही हो जाएगा, कल संडे है, वो हमारे कंट्रोल के बाहर का है, वो डेवलपर टीम आएगी। आई होप आप समझेंगे। अब चलिए आप लोग भी खाना पीना खा लीजिए, आराम से पढ़ाई कीजिए, इत्मीनान से, दिल में इतना रखिए कि हमें नौकरी होगी, और डर ये जरूर रखिए कि अगर हमारा पड़ोसी का मत हो जाए, क्योंकि आप कभी भी अपने से, अपने लॉज में जो सबसे तेज है पढ़ने वाला लड़का, उससे अपना तुलना कीजिए और उसको सोचिए कि हम उसे कैसे पीछे छोड़ेंगे। और ग्रुप में पढ़िए, और ग्रुप में कैसे पढ़िए, देखिए चार पांच लड़कों का ग्रुप बनाइए, ज़्यादा लड़कों का नहीं, चार पांच लड़कों का ग्रुप बनाइए। और ठंडी का दिन है तो कंबल में घुस के पढ़िए, चाहे कैसे भी पढ़िए, इससे कोई मतलब नहीं। लेकिन डिसाइड कीजिए कि भाई मान के चलिए अभी कितना बजने जा रहा है, नौ बजेगा, खाना पीना खा के नौ बज जाएगा। आपको जो भी जरूरी बात है, घर में बात करना है, टीवी देखना है, न्यूज़ देखना है, कोई यूट्यूब चैनल देखना है, हंसी मजाक देखना है, सब करिए। दस बजे बैठिए रात में, दस बजे रात में बैठे, चार आदमी डिसाइड किए कि भैया हम लोग पढ़ेंगे, तुम अपना पढ़ो हमको मतलब नहीं है, लेकिन हम लोग बारह बजे से पहले हिलेंगे नहीं। आप याद रखिए पानी का बोतल पास में नहीं रहना चाहिए। सोचो जब कुछ करेगा सर तो पनिया बोतल वाह ऐसे पड़ेगा, न्यूटन का शीतलन नियम, न्यूटन का ही नियम, आधा घंटा बाद पेशाब करने चल जाएगा। पानी, खाना, मोबाइल, ये पढ़ाई में सबसे बड़ा दुश्मन है सब। तो यानी तीन चीज, पानी, खाना, मोबाइल।
आपके रिज़ल्ट को पढ़ाई में यही डिस्टर्ब करेगा। इस सबको दूर रखिएगा। टॉयलेट बाथरूम हो जाएगा। अब मान के कई को लड़का होता है ना सीबीएसई बोर्ड वाला नमकीन खा के पढ़ेगा सब, और फिर हाथ धुलने जाएगा सब, फिर पढ़ेगा सब, हाथ धुलने जा रहे भाई साहब सबको दूर रखो एकदम। दो घंटे अगर आप दूर रख सकते हैं ना, कसम से बता रहे हैं, उस दो घंटे में आप वो पढ़ लेंगे जिसका कोई हद नहीं। और सब एक दूसरे पर नज़र रखना कि तुम्हारा ध्यान हम नहीं भटकने देंगे। कोई पढ़ रहा है और कोनो याद कर रहा ससुरी आज हमारी वाली तो ना लाल रंग का साड़ी पहनी थी, लग रहा था एलपीजी सिलेंडर है ससुरिया। तो कोनो कहेगा मेरी वाली पीला रंग का सूट पहनी थी, लग रहा था जेसीबी है। अरे भाई तो उसको तुरंत टोकिए, रे चट्टा कहीं का, किसको याद कर रहा है, चुपचाप रहो यहाँ पे, समझ आ रहा है? आप बाबू, आपको हम कहते हैं ना, आप आपको हम कहते हैं, आप अपना मोबाइल अगर आप ऑनलाइन क्लास करते हैं, कहीं भी करते हैं, जहां जहां क्लास कर लेते हैं वो कर लीजिए, एक टाइम बना लीजिए यूट्यूब के लिए। यूट्यूब पर यूट्यूब पर आप जो चैनल को देखते होंगे टीचर वगैरह को, उनको देख लीजिए। उसके बाद मोबाइल ऑफ़ कर दीजिए, कोई इमरजेंसी इमरजेंसी में आप काम नहीं आ सकते तब तक के लिए जब तक के लिए आपका रिजल्ट नहीं हो जाता। और डट के पढ़िए एकदम जबरदस्त, और माँ बाप का नाम रोशन कीजिए, क्योंकि बहुत बड़ी वैकेंसी है। आप याद रखिए, पढ़ाई को दूर, मोबाइल को एकदम दूर रखना है। स्टैटिक जी के भी लाएंगे बाबू। सर मैं अकेली हूँ, कोई दोस्त नहीं है मेरा, लड़की हूँ, बनाना भी नहीं बाबू, लड़की है तो क्या दिक्कत है। लड़की सब में नहीं, वो खराबी क्या होता है, सोचती बड़ी ज़्यादा है। कोई लड़की है ना, उसको उसको बस इतना बोल दीजिए, सुनो ना, अच्छा छोड़ो नहीं बताएंगे, बस हो गया एक हफ्ता का फुर्सत, बता देना बता दो, ज़्यादा सोचिएगा नहीं, इत्मीनान से पढ़िए, अकेले में पढ़िए। ये काम आप अकेले में भी कर सकते हैं, अगर कोई दोस्त नहीं है तो पानी अलग रख दीजिए, खाना अलग रख दीजिए, मोबाइल अलग रख दीजिए। आपके घर में छोटा बच्चा होगा, मम्मी होंगी, पापा होंगे, दादा दादी होंगे, आराम से उनको अपने कमरे में लाइएगा, उनको भी रख दीजिएगा, क्योंकि अकेलापन ही किसी भी गलत चीज़ को जन्म देता है। आप अकेले रहेंगे तो ही कोई ना कोई गलत काम कीजिएगा। गलत काम इन the sense का मतलब ये नहीं होता किसी का मर्डर कर दीजिए या कोई गलत काम ही कर, गलत काम उसे कहते हैं जो कहीं ना कहीं आपके करियर को ठोस ठेस पहुंचाता है। तो इसलिए आप अकेले में मत रहिएगा। अकेलापन और मोबाइल आज के वक्त में स्टूडेंट का करियर खराब करेगा। मान के चलिए मोबाइल है, आपकी वाली का फोन आ गया, मम्मी के सामने नहीं बतियाएंगे, इस सब लड़कियां फोन क्या करती है सब इतना, समझ में आ रहा है? चलिए अब कल मिलेंगे, कोशिश करेंगे सुबह में भी आए, कल तो कोशिश करेंगे जितने बजे नोटिफिकेशन दे उतने बजे आ जाएंगे। आज भी आ गए रहते यार, हम खुद ही गड़बड़ कर दिए। मजा आ रहा है हीट पढ़ने में। कितने लोग को लगता है कि हीट में ये समझ जाएंगे अब लोग, ये चीज बच गया। कितने लोग को लगता है तो हीट पढ़ सकते हैं? कितने लोग को फिजिक्स एकदम खुश है, एकदम फिजिक्स एकदम वाह मजा आ गया इस टाइप का, समझ आ रहा है ना? यस सर, ननिहाल में है, कोई बात नहीं, वो लव you sir भाई, लव लव you भाई। <coughs> ओके ओके वेरी गुड। निन्यानवे परसेंट, निन्यानवे सर, हमको तो अभी तक हंड्रेड परसेंट मिला, एक एक दो कोनो नो नहीं कह रहा है सर। चलिए बाबू, अच्छा देखिए, एक हम आपको एक बात बताते हैं, समझिएगा ध्यान से।
आप किसी भी टीचर के पास पढ़ते हैं ना तो सबसे पहला ये चीज़ होना चाहिए, आप कहीं भी पढ़ो, कोई ज़रूरी नहीं है कि हमारे पास पढ़ो, कहीं भी पढ़ते हो, सबसे बड़ा चीज़ होना चाहिए, आपको कॉन्फिडेंस होना चाहिए कि हम कुछ सीखने आए हम क्या है, कुछ सीखने आए दुनिया में ना हर टीचर सेम चीज़ पढ़ाता है, बस तरीका अलग होता है, याद रखना। न्यूटन का जो नियम हम पढ़ाएँगे, वही दुनिया का हर एक टीचर पढ़ाएगा। और उसी में वो भी कहेगा कि हम सबसे अच्छा पढ़ाते हैं, भाई कोई अच्छा नहीं पढ़ाता है, कोई खराब नहीं पढ़ाता है। एक होता है कनेक्टिंग पॉइंट, आप दोनों में कैसे कनेक्शन बन जाता है। तो जिस दिन ये कनेक्शन बन गया ना, उस दिन आप समझिए एकदम दिक्कतें दूर हो गई। अब जो लड़का अच्छा होगा पढ़ने में, वो सोचेगा सर क्या पढ़ाएँगे, थोड़ा सा विशिष्ट उष्मा के बारे में देख लेगा, कभी उष्माधारिता देख लेगा, गुप्त उष्मा देख लेगा, नामे से स्पष्ट है, छुपा है, धीरे धीरे आराम से समझ में आ जाएगा। तो आप हम लोग कल मिलेंगे, कल पूरा हीट खत्म करेंगे, उसके बाद वेब पढ़ेंगे। मेरा, हम आपको पर्सनल बताएँ, मेरा सबसे फेवरेट टॉपिक है वेब। हमको बहुत मजा आता है वेब। और आपको जान के ताज्जुब होगा ना यार, वेब में ही लाइट पढ़ना है। कैसे? देखो, गाय अ विजू इंफ्रा मारे। देखो, गा से होता है गामा किरण, एक्स किरण, अ से क्या होता है अल्ट्रावायलेट, और वी से होता है विजुअल, विजुअल, और विजुअल को कहते हैं हम दृश्य तरंग, और दृश्य को ही कहा जाता है लाइट, और इसी को कहते हैं लाइट चैप्टर। बट यार लाइट नहीं, हमको तो ये पूरा वेब पढ़ना है, वेब मेरा ये फेवरेट चैप्टर है वेब, और वेब चैप्टर का महज एक हिस्सा है जिसे आप कहते हैं लाइट या ऑप्टिक्स। सोचो बस यही वाला हिस्सा है, बहुत मजा आएगा इसके बाद वाले चैप्टर में। कल मिलेंगे, ठीक है, गुड नाइट सब लोग को, गुड नाइट। चलिए भाई गुड नाइट सब लोग को, गुड नाइट, सब लोग खुश रहिए, अच्छे से रिजल्ट लीजिए।